नमस्कार विद्यार्थियों, मैं मनीष कुमार शर्मा सामान्य विज्ञान की इस क्लास में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज जिस मुद्दे पर अपने इस क्लास में चर्चा करेंगे उस मुद्दे में कितना टाइम लगेगा, मैंने अभी शुरू किया है, मुझे भी नहीं पता अभी कितना टाइम लगेगा, ठीक है। लेकिन मुझे ये जरूर पता है कि अगर आप इस वीडियो को देख लोगे तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, कोरोना वायरस की नई स्ट्रेन और वैक्सीन का उस पर प्रभाव, तो कोरोना वायरस से संबंधित कोई भी बात है वो मेरे हिसाब से आपसे अछूती नहीं रहेगी। अब आपने हाल ही में देखा होगा कि यूके में कोरोना वायरस की नई स्ट्रेन मिली है, सभी ने न्यूज चैनल्स पे या न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा ये बात सारी। और <clears throat> गणतंत्र दिवस के समारोह में बोरिस जॉनसन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, मुख्य अतिथि के रूप में आने वाले भी थे, लेकिन उन्होंने भी अपना दौरा है वो रद्द कर दिया। यूके में दोबारा से लॉकडाउन लगा, स्कूल कॉलेजेस खुले थे, वापस से लॉक कर दिए गए हैं, ठीक है। और भारत सरकार ने भी इसके लिए गंभीर रूप से जो फ्लाइट्स आ रही थी ब्रिटेन से उन पर रोक लगा दी है। <clears throat> ये नई स्ट्रेन क्या है, इसके लिए काफी विद्यार्थी थे मेरे, वो मेरे को बोल रहे थे कि सर इस पे वीडियो बनाइए, ये नई स्ट्रेन क्या है, म्यूटेट हो रही है, ये म्यूटेशन क्या है, वैक्सीन इस पर कारगर होगी कि नहीं होगी, वैक्सीन क्या है। हाल ही में आपने मुद्दा देखा होगा वैक्सीन का, भारत सरकार भी वैक्सीन को इमरजेंसी अप्रूवल दे चुकी है। तो मैंने सोचा कि अगर वीडियो बना ही रहे हैं तो कुछ ऐसा बनाएं कि उसमें 20-25 मिनट का कचरा ना हो, उसमें जीरो से शुरू करें और लास्ट तक खत्म करें। तो मेरे विद्यार्थियों, मैं आपको एक बात बता देता हूं कि इस वीडियो में मैं आपके अंदर बीज डालूंगा एक कोरोना वायरस से संबंधित, और जब उसका फल दो ढाई घंटे के बाद आपको मिलेगा ना, तो आप निश्चित रूप से प्रसन्न होंगे कि आज हमने बहुत अच्छी बात सीखी है। आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम चर्चा करेंगे वायरस के बारे में, वायरस के इतिहास के बारे में कि इतिहास में भी वायरस के साक्ष्य मिले थे या नहीं मिले थे। उसके बाद में आएंगे वायरस की खोज पर, वायरस की खोज कैसे हुई थी, ये अगला पॉइंट होगा अपना। वायरस की खोज से संबंधित इतिहास पढ़ेंगे। उसके बाद में हम पढ़ेंगे कि वायरस की संरचना, उसकी विशेषता, संगठन और वायरस की विशेषताएं। इसके बाद हम पढ़ेंगे वायरस का क्लासिफिकेशन, वायरस का वर्गीकरण। जैसे ही हम वायरस का वर्गीकरण करेंगे ना, उससे हमें एक नई चीज मिलेगी जिसे हम पिछले एक साल से झेल रहे हैं, कोरोना वायरस। उस कोरोना वायरस के नाम की उत्पत्ति, उसका खुद का क्लासिफिकेशन, ये सारी बातें पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे SARS CoV-2 की नई स्ट्रेन क्या है, उत्परिवर्तन क्या है, और सबसे अंत में हम चर्चा करेंगे वैक्सीन के बारे में। तो ये सारे पॉइंट आपको दिख रहे हैं, इन पर अपने चरणबद्ध रूप से अध्ययन करेंगे, उस पर चर्चा करेंगे। अगर किसी विद्यार्थियों को मैं करवाने को ये तीनों सीधे करवा देता, लेकिन पहले ये तो पता हो वायरस क्या है, कहां से आया, हिस्ट्री क्या है इसकी, ये जरूरी है, ठीक है। तो अगर इसके बारे में जिसको पता है तो डिस्क्रिप्शन में आपको टाइमिंग दे दिया जाएगा कि किस टाइम पर किस पॉइंट को बताया गया है। समझ में आई बात? तो नोटबुक ले लीजिएगा, साथ में पेन लीजिएगा। इतने क्वेश्चन करंट का बहुत अच्छा मतलब मुद्दा है ये, और बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारी उत्कंठा, बहुत सारी परेशानियां आज आप सभी की दूर हो जाएगी। तो शुरू करते हैं सबसे पहले <clears throat> वायरस के इतिहास में मिले साक्ष्य के अनुसार। तो दोस्तों, नवपाषाण काल दस हजार ईसा पूर्व, आप सभी हिस्ट्री में पढ़ते होंगे इसके बारे में कि इस नवपाषाण काल में क्या हुआ था कि मानव में बस मानव ने बस्तियां बनाना प्रारंभ कर दी थी मेरे दोस्तों। बस्तियां बनाना प्रारंभ कर दी थी, इसका मतलब यह था कि मानव है वो निवास करने लगा था, ठीक है। अब जैसे ही उसने निवास किया तो उसने खेती भी की और जंतुओं को भी पाला। पाला या नहीं पाला? अब निवास करेगा तो सीधी सीधी सी बात है कि उसको भोजन भी चाहिए, तो खेती भी करेगा और बहुत सारे प्रोडक्ट चाहिए तो जंतुओं को भी पालेगा। इससे क्या हुआ मेरे दोस्तों कि मानव है वो पेड़ पौधों और जंतुओं के संपर्क में आने लगा। इससे पहले वो इनके संपर्क में नहीं आ रहा था। जैसे ही नवपाषाण काल में बस्तियां बनाई मानव ने, ये क्या हुआ, पेड़ पौधों और जंतुओं के संपर्क में आने लगा और पेड़ पौधों और जंतुओं से उसमें वायरस है वो ट्रांसमिटेड होने लगा, फैलने लगा, जिससे आगे जा, जाकर महामारी फैली। यानी कि वायरस फैलने का जो मैं ये कह सकता हूं मेन कारण यही था कि मानव ने बस्तियां बनाई। अगर मानव बस्तियां नहीं बनाता, मानव निवास करना एक स्थान पर प्रारंभ नहीं करता, तो हो सकता है वायरस नहीं फैलता, हो सकता है क्या पता फैल जाता, ठीक है। सिर्फ हम हिस्ट्री के साक्ष्य की बात कर रहे हैं कि जब से मानव ने बस्तियां बनाना प्रारंभ की तो वो पालतू जंतुओं को जंतुओं के संपर्क में आया, पेड़ पौधों के संपर्क में आया, उन पेड़ पौधों और जंतुओं से वायरस है वो मानव में आया और एक मानव से दूसरे मानव में फैला और वहां से क्या हुआ, एक बहुत बड़े भूभाग में या भू क्षेत्र में फैल गया और महामारी का रूप ले लिया। उसके बाद में इतिहास में बहुत सारे साक्ष्य ऐसे मिलते हैं जिससे हमें यह प्रतीत होता है कि उस समय भी डिजीज थी, रोग थी, ठीक है, लेकिन उस टाइम के लोगों को यह नहीं पता था कि ये रोग हो किससे रहा है, मतलब रोग का कारण क्या है।
हाँ, रोग जरूर हो रहा था, इसके साक्ष्य भी मिलते हैं। हिस्ट्री पढ़ी होगी आपने। सबसे पहले मिस्र की सभ्यता में आपने देखा होगा, मिस्र की सभ्यता 5000 ईसा पूर्व, ये आपको पता ही होगा साल वगैरह जो भी है, मैं साइंस का अध्यापक हूं। ये साक्ष्य भी मैंने <clears throat> हमारे जो कंटेंट राइटर है अजीत सिंह जी राठौड़, मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि जिन्होंने मेरे को हिस्ट्री के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज दिया कि कौन से साल कौन सी सभ्यता थी, कौन से साल कौन सी थी। तो आप बात कर रहे हैं मिस्र की सभ्यता की। नील नदी के किनारे आप डायग्राम देख सकते हो इसका मैप में। इसमें एक द्वारपाल का चित्र मिला था मेरे दोस्तों। किसका चित्र मिला था? द्वारपाल का। और उस द्वार का, द्वारपाल के पैर के देखो, पैर को देखोगे ना आप, डायग्राम देखिएगा, ये पैर आपको दिखाई दे रहा है ना, इस पैर का जो लक्षण था ना वो हूबहू हमारे जो पोलियो के रोग का लक्षण होता है ना वही था। मतलब पैरों में अपवर्धी या पैरों की संरचना में परिवर्तन होता है ना, विकृति आ जाती है पैर में। तो इस द्वारपाल का जो चित्र मिला था साक्ष्यों में, कौन सी मिस्र की सभ्यता में, तो वहां पर द्वारपाल के चित्र में पोलियो का लक्षण प्रतीत हो रहा है। इससे यह स्पष्ट होता है कि मिस्र की सभ्यता में भी कोई रोग फैला था। यह वायरस आज के नहीं है, 18वीं 19वीं शताब्दी के नहीं है, ये 5000 ईसा पूर्व मिस्र की सभ्यता में भी इसके साक्ष्य मिलते हैं। मतलब क्या हुआ, उस टाइम भी रोग था, उस टाइम भी रोग था। ये तो पोलियो वायरस हमने अब बताया है, उस टाइम भी वायरस था, रोग फैल रहा था, लेकिन उस समय लोगों को यह नहीं पता था कि ये रोग हो किससे रहा है। रोग हो रहा था लेकिन रोग का कारण नहीं पता था। इसी तरीके का एक साक्ष्य और बताता हूं आपको, दो तीन बताऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा, बस जुड़े रहिएगा। मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं कि जब आप इस टॉपिक को करके खत्म उठोगे ना तो दिल पर हाथ रखकर आप बोलोगे कि आज हमने बहुत अच्छी चीज समझी है, ठीक है। उसके बाद में मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी उसमें एक एसनूना नाम का शहर था और उस एसनूना का कानून की एक किताब साक्ष्य के रूप में प्राप्त हुई कि उस शहर में कोई कानून था, उस कानून की किताब थी जो साक्ष्य के रूप में प्राप्त हुई, एसनूना, ठीक है, ये रहा यहाँ पे। अब इस एसनूना की किताब या एसनूना का कानून है, उसमें एक दंड था मेरे दोस्तों कि उस दौरान कुत्तों से रोगों में, कुत्तों से लोगों में रोग फैल रहे थे, कुत्तों से लोगों में क्या हो रहे थे, रोग फैल रहे थे। तो वहां पर एक कानून बनाया गया था जो साक्ष्य मिलते हैं कि जो मालिक है वो अपने कुत्ते का ध्यान रखेगा। दूसरी बात, अगर वो कुत्ता किसी दूसरे व्यक्ति को काटता है तो मालिक को उस दूसरे व्यक्ति को दंड देना हो, मतलब दंड देना होगा, मालिक को दंड देना होगा। दंड का मतलब जुर्माना, ये नहीं कि उसने काट लिया दो तीन कोड़े दो, नहीं, मालिक को दंड देना होगा उस व्यक्ति को जिसको कुत्ते ने काटा है, और उस कुत्ते का जो मालिक है वो उसको जुर्माने के रूप में कुछ पैसे देगा या जो भी है उस समय जो होगा। यानी कि उस समय कुत्तों में भी कोई बीमारी थी तभी तो कानून बना कि लव जिहाद का कानून बना है तो उसका कोई इफेक्ट होगा तभी बना है। तो यहां पर एसनूना का जो कानून है उसमें भी इस बात के साक्ष्य मिलते हैं कि उस मेसोपोटामिया सभ्यता में भी कोई रोग था, कोई रोग था जो कुत्तों से फैल रहा था। अब उन लोगों को भी ये नहीं पता था कि रोग था क्या, ये रेबीज रोग बाद में बताया, उन लोगों को ये नहीं पता था और वहां के साक्ष्य भी यही मिलते हैं। उसके बाद में सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आप सभी ने सुना होगा, उसके पतन के अलग-अलग इतिहासकार है, वो अलग-अलग कारण बताते हैं। कैनेडी नाम का एक वैज्ञानिक था, उसने यह बताया था कि वहां के लोगों में, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में प्लेग जैसी कोई बीमारी फैली थी जिससे 20 से 30 लाख लोगों की मृत्यु हुई और इस सभ्यता का क्या हो गया था, पतन हो गया था। इन सभ्यताओं के बारे में आप हिस्ट्री में पढ़ते होंगे, ठीक है। मेरे को यहां पे सिर्फ इतना बताना था कि उन सभ्यताओं में भी रोग थे, कोई दिक्कत। उसके बाद में एक और थी एंथेस, ग्रीस की सभ्यता, उसमें भी वैज्ञानिक थे थ्यूसोडाइड्स, उसने बताया था कि इस सभ्यता में भी प्लेग जैसी कोई बीमारी फैली थी। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि जब मानव की उत्पत्ति हुई थी, वायरस है वो उससे भी पहले है। अब वहां उस समय ये जितने भी मैंने चार पांच एग्जाम्पल दिए हैं आपको, इन लोगों को वायरस के बारे में पता नहीं था, लेकिन इनको ये जरूर पता था कि रोग हो रहा है, और रोग एक दूसरे से, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भी हो रहा है, लेकिन क्यों हो रहा है ये भी इनको नहीं पता था। लेकिन रोग हो रहा है, और रोग क्यों हुआ था ये मैंने बता दिया। नवपाषाण काल, बस्तियां बनी, बस्तियों से पादप और जंतुओं से वायरस है वो मानव में आए और रोग फैलना शुरू हुआ। तो ये इतिहास में इसके साक्ष्य मिले हैं वायरस के। तो मैं कह सकता हूं कि इतिहास में भी वायरस था, रोग फैला रहा था, लेकिन वहां पर लोगों को ज्ञान कम था या था तो उसके साक्ष्य नहीं मिले हैं, इस रोग के बारे में उनको नहीं पता था, ये मैं बात कह सकता हूं। समझ में आई बात? अब उसके बाद क्या हुआ, रोग फैलते गए। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि वायरस के इतिहास के बारे में हमने पढ़ लिया है कि रोग था, लेकिन उन लोगों को नहीं पता था कि रोग कैसे हो रहा है। फिर एक क्रांतिकारी परिवर्तन की तरफ चलते हैं अपने वायरस की खोज।
और उसकी पृष्ठभूमि की खोज हुई थी, उसकी भी कोई हिस्ट्री रही होगी। और इस हिस्ट्री को अच्छे तरीके से समझ लोगे ना तो वायरस से संबंधित एक बात आप नहीं भूलोगे, ये मेरी आपकी जवाबदाही है, ठीक है। बात है जी <clears throat> 15 से 18वीं शताब्दी के बीच की। यूरोप के लोगों में एक रोग फैल रहा था जिसका नाम था स्मॉल पॉक्स, छोटी माता जिसको चेचक कहते हैं अपने, कहां पर? यूरोप के लोगों में। लेकिन इतिहास के साक्ष्य ये भी बताते हैं कि अफ्रीका में ये रोग है वो 2000 से 3000 वर्ष पूर्व भी फैला था, लेकिन हमें अभी 15वीं से 18वीं शताब्दी के बीच में आ जाना है, ठीक है। रोग का नाम था स्मॉल पॉक्स, छोटी माता, चेचक, लघु मसूरी का जिसको आप बोलते हो, वेरियोला मेजर और वेरियोला माइनर, तो इसका रोगजनक है, आप पढ़ते होंगे किताबों में रटी रोटाई बातें। अब क्या था कि स्मॉल पॉक्स रोग फैल रहा था यूरोप के लोगों में। अब यूरोप के लोग हैं वो परिवहन कर रहे थे, एक स्थान से दूसरे स्थान में जा रहे थे, जा रहे थे जैसे आप जाते हो। तो क्या हुआ, ये रोग यूरोप से निकलकर एशिया महाद्वीप और अमेरिका महाद्वीप में भी फैल गया और एक बहुत बड़ी बीमारी का रूप ले लिया जिससे बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई। तो उस समय एक वैज्ञानिक थे Edward Jenner, doctor Edward Jenner sir, ठीक है, बहुत बड़ी खोज थी, आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि किस तरह से इन्होंने इस खोज को डेवलप कर दिया। तो एडवर्ड जेनर साहब उस बीमारी का अध्ययन करना शुरू कर दिए। तो उन्होंने देखा कि जिस समय स्मॉल पॉक्स रोग हो रहा था ना, उसी समय जो दूध वाले होते हैं, दूधिए, ठीक है, उनमें गायों से एक रोग हो रहा था काउपॉक्स, कि लोगों में छोटी माता स्मॉल पॉक्स हो रहा था, लेकिन उसी दौरान जो दूध वाले थे ना मेरे दोस्तों, उनमें गायों के थन के द्वारा दूध निकालते थे, तो थन के द्वारा ये जो वायरस है या जो भी था ये दूध वालों में आ रहा था और दूध वाले संक्रमित हो रहे थे। तो उन्होंने इस रोग पर अध्ययन करना शुरू किया। तो उन्होंने एक बात देखी, वो बहुत ही अच्छी बात थी मेरे दोस्तों। वो बात क्या देखी कि जिन दूध वालों को काउपॉक्स रोग हुआ है ना, उसको भी चेचक ही कहते हैं, गायों से जो होता है, जो काउपॉक्स रोग हुआ है उनमें स्मॉल पॉक्स रोग नहीं होता, उनमें स्मॉल पॉक्स छोटी माता नहीं होता। तो उन्होंने कहा चलो करते हैं कुछ।
इन्होंने क्या किया, एक करण सिंह नाम के व्यक्ति को पकड़ा और उस करण सिंह नाम के व्यक्ति में, मैं नाम बता रहा हूं इसलिए ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आए as a story. Karan Singh को बुलाया, आइए आप मेरे पास। गाय के थन से तरल पदार्थ निकाला और उसको उस करण सिंह के अंदर इंजेक्ट कर दिया। तो करण सिंह में सामान्य लक्षण प्रतीत हुए, बहुत ही नॉर्मल, बहुत हल्का बुखार, थोड़ा बहुत सर दर्द होना, बहुत ही नॉर्मल, जो चार पांच दिन या मैं कहूं एक दो हफ्ते के बाद सही हो गया अपने आप। काउपॉक्स लिया, करण सिंह में डाला, करण सिंह सामान्य लक्षण प्रतीत करता है और अपने आप ठीक हो गया, हो गया ठीक। अब उसने क्या कहा, एक और व्यक्ति को पकड़ा जिसमें चेचक यानी कि स्मॉल पॉक्स रोग था। स्मॉल पॉक्स के लक्षण आप जानते ही होंगे, पूरे शरीर पर छोटे छोटे दानेदार संरचनाएं होना। पकड़ लिया उस व्यक्ति को जिसमें स्मॉल पॉक्स था। अब उसके दाने से तरल पदार्थ निकाला, निकाल लिया, तरल पदार्थ निकालकर उस करण सिंह में वापस डाल दिए जिसमें काउपॉक्स डाला था। संक्रमित व्यक्ति छोटी माता वाला, उससे तरल निकाला, यानी कि मैं एक तरह से कह सकता हूं स्मॉल पॉक्स, और करण सिंह जिसमें पहले से काउपॉक्स डाल रखा था उसके अंदर डाल दिया। अब क्या हुआ कि जो करण सिंह है उसमें स्मॉल पॉक्स के लक्षण नहीं हुए और यहां से विश्व की पहली वैक्सीन एडवर्ड जेनर के द्वारा छोटी माता का जो टीका था वो बनाया गया। बहुत ही बड़ा इतिहासकारी परिवर्तन था ये दोस्तों। छोटी माता चेचक का टीका एडवर्ड जेनर, ठीक है, याद रखना है, एडवर्ड जेनर ने दुनिया का पहला वैक्सीन, या मैं आम भाषा में कहूं दुनिया का पहला टीका, कांस्टेबल में क्वेश्चन आया था ये अभी जो पेपर हुआ था। चेचक का टीका किसने, रट लेते हैं कि जेनर ने बड़ा कैसे बनाया ये तो पता होनी चाहिए ना। और इस सब जो काउपॉक्स है ना उससे वैक्सीन में एक बात बताऊंगा आप, मतलब वैक्सीन के साथ रिलेट करूंगा इस काउपॉक्स को लास्ट के अंदर, जो अपना लास्ट बिंदु है वैक्सीन, ठीक है, रिलेट होगी बात, ध्यान रखना इस बात को। तो जेनर ने स्मॉल पॉक्स का टीका या वैक्सीन कैसे बनाई आपको पता चला कि पहले स्वस्थ व्यक्ति में काउपॉक्स का तरल डाला, उसमें सामान्य लक्षण प्रतीत हुए, फिर एक संक्रमित व्यक्ति को पकड़ा, उससे तरल निकाला स्मॉल पॉक्स का और उस काउपॉक्स वाले में डाल दिया। अब जो काउपॉक्स जिसमें हुआ था उसमें स्मॉल पॉक्स नहीं होगा। और यहां से दुनिया की पहली वैक्सीन किसने बनाई थी? ये <clears throat> एडवर्ड जेनर ने। याद रखना इस बात को आपको कि चेचक का टीका या दुनिया की पहली वैक्सीन किसने बनाई थी?
जेनर ने। लेकिन एक बात आपको सुनकर ताजुब होगा, जेनर साहब को अभी ये नहीं पता था कि ये जो चेचक है वो हो किससे रहा है। सोच के देखो कि कोरोना वायरस हो रहा है, ठीक है, कोरोना की वैक्सीन बना दी, लेकिन ले नहीं पता कि कोरोना हो किससे रहा है। ऐसी बात यहां पे थी कि चेचक का टीका बना दिया, लेकिन ये नहीं पता कि चेचक होता किससे है, इन्फेक्शन एजेंट क्या होता है इसका, संक्रामक घटक जिसको हिंदी में बोलूं, ठीक है। तो इसी तरीके से पहली वैक्सीन बनी। फिर और वैज्ञानिक आए लुइस पाश्चर जैसे, उन्होंने कुत्तों पर अध्ययन किया, ठीक है, और रेबीज रोग की वैक्सीन बना दी, एंथ्रेक्स रोग की वैक्सीन बना दी किसने, लुइस पाश्चर ने, ठीक है। देख लीजिए कुत्तों पर ये एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, लेकिन लुइस पाश्चर को भी ये नहीं पता था कि रेबीज या एंथ्रेक्स हो किससे रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये कि रोग का कारण नहीं पता मेरे को, लेकिन मैं बना दूंगा वैक्सीन। और बहुत ही बड़ा क्रांतिकारी परिवर्तन था मेरे दोस्तों ये कि वैक्सीन बनने की जो पृष्ठभूमि है ना, वो जेनर साहब ने रख दी थी। जेनर नहीं करते तो आज हम सोच भी नहीं सकते कि वैक्सीन बनेगी। वैक्सीन बनाने का मार्ग प्रशस्त किया था डॉक्टर जेनर ने, यहां से वैक्सीन का इतिहास शुरू होता है, ठीक है। तो ये था वैक्सीन का इतिहास, समझ में आपको बात। अब आते हैं वायरस के इतिहास पे मेरे दोस्तों। तो क्या था, 18वीं और 19वीं शताब्दी में जो <clears throat> लोग थे वो तंबाकू की खेती बहुत करते थे मेरे दोस्तों। टबैको पता होगा आपको सभी को तंबाकू क्या होता है, और लोगों को बहुत मुनाफा हो रहा था इससे। अचानक से क्या हुआ कि तंबाकू के पादप है वो संक्रमित होने लगे। अब किससे हो रहे थे किसी को नहीं पता था, होने लग गए। अब होने लग गए तो फसलें नष्ट होने लगी, लोग परेशानी में आ गए। और इस लोग इन लोगों की परेशानी को देखते हुए वैज्ञानिक थे एडोल्फ मेयर। कौन से वैज्ञानिक थे? Adolf Meyer. इन्होंने इस तंबाकू के पादप पर अध्ययन करना शुरू किया। कैसे किया कि एक स्वस्थ तंबाकू का पौधा लिया और एक संक्रमित तंबाकू का पौधा लिया जिसमें रोग हो रहा था। अभी रोग के बारे में नहीं पता था, सिर्फ यह था कि संक्रमण हो रहा है, फैल रहा है, रोग क्या है कुछ नहीं पता। तो मेयर ने क्या किया, स्वस्थ पौधा लिया और एक संक्रमित पौधा लिया तंबाकू का। संक्रमित वाले की पत्ती ली और उसको स्वस्थ वाली पत्ती पर रगड़ा, तो क्या देखा, जो स्वस्थ था वो भी संक्रमित हो गया। तो फिर क्या था, मेयर साहब ने एक बात बोल दी, या पत्तियों पर रोग फैला रहा है तो इसको टोबैको मोजेक डिजीज या तंबाकू मोजेक रोग नाम दे दिया। याद रखना है, तंबाकू पादपों में रोग का अध्ययन किसने किया था? मेयर ने। और इसको इसने क्या नाम दे दिया था? टोबैको मोजेज मोजिक डिजीज या तंबाकू मोजेक रोग। कोई और निष्कर्ष नहीं दिया। मेयर ने, आपको याद रखना है, सबसे पहले पादप वायरस की खोज के लिए मैं बात कर रहा हूं, तंबाकू पौधे में रोग खोजा था किसने? मेयर ने, जिसका नाम था तंबाकू मोजेक रोग। इंपॉर्टेंट है ये बात, ध्यान रखना। अब तंबाकू मोजेक रोग की खोज होगी, मेयर ने कर दी। तो वैज्ञानिकों की क्या होते हैं कि एक जना कोई खोज कर देना तो फिर दूसरे के पेट में दर्द होने लग जाता है कि अब हम भी कुछ करते हैं। तो फिर एक वैज्ञानिक आ गए थे दमित्री इवोनवस्की। कौन से वैज्ञानिक? दिमित्री इवोनवस्की। उन्होंने फिर मेयर के प्रयोगों से वो प्रभावित हो गए और फिर उन्होंने काम शुरू किया तंबाकू पौधे पे। समझ में आ रहा है ना आप सभी के? कड़ी से कड़ी जोड़ते रहना, बहुत अच्छी बात समझ में आएगी। तंबाकू पौधे पर मेयर ने कर दिया था एक्सपेरिमेंट। अब इन्होंने क्या किया, ये लगभग <clears throat> 1890 के दशक की बात है, ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है आपको, मेयर वाली अठारह सौ उन्यासी, सेवन नाइन की, ठीक है। इन्होंने क्या किया, तंबाकू के पौधे से तरल निकाला, संक्रमित पौधा लिया, संक्रमित जिसमें संक्रमण था, पत्तियां थी वो हल्के भूरे और काले रंग के धब्बे थे पत्तियों पर, ये लक्षण होते हैं तंबाकू मोजेक रोग के। संक्रमित पौधे की पत्ती से तरल निकाला, तरल निकालकर एक फिल्टर होता है जिसको नाम होता है पोर्सिलन फिल्टर, ये वाला, इसको क्या कहते हैं? पोर्सिलन फिल्टर। पहले बताता हूं ये पोर्सिलन फिल्टर क्या होता है। ये पोर्सिलन फिल्टर है वो बैक्टीरिया के लिए बनाया गया होता है, जीवाणु जो होते हैं। याद रखना ये कब की बात है, 1890 की, लेकिन इससे पहले जीवाणु की खोज हो गई थी। बैक्टीरिया की खोज रॉबर्ट हुक और एंटोनी ल्यूवेनहॉक 1665 और 1676 में कर चुके थे, लेकिन हमें उनके बारे में नहीं पढ़ना, हम सिर्फ वायरस के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, इसलिए उनके बारे में नहीं पता, ठीक है। इवानोव्स्की ने क्या किया, संक्रमित पादप से तरल निकाला, पोर्सिलन फिल्टर में डाला। पोर्सिलन फिल्टर क्या होता है कि जो बैक्टीरिया को तरल से अलग करता है। बैक्टीरिया के अणु बड़े होते हैं तो इस फिल्टर से निकालेंगे तो तरल निकल जाएगा, बैक्टीरिया ऊपर रह जाएंगे, तो अपने को ये लो जी बैक्टीरिया। बैक्टीरिया को फिल्ट्रेट करने के लिए पोर्सिलन फिल्टर का यूज किया जाता है। कैसे करते हैं मैंने आपको बता दिया कि बड़े बैक्टीरिया के कण है वो, या बैक्टीरिया का आकार है वो बड़ा होता है, तो इस पोर्सिलन फिल्टर से गुजर नहीं पाएगा, तरल निकल जाएगा और बचे जो पदार्थ है वो क्या होंगे, बैक्टीरिया। अब इवानोव्स्की ने क्या किया, तरल निकाला, पोर्सिलन फिल्टर से गुजारा, तरल निकल गया, उस तरल को संक्रमित स्वस्थ पौधे पर डाला तो वो स्वस्थ पौधा भी क्या हो रहा था, संक्रमित हो रहा था। तरल निकला संक्रमित से पोर्सिलन फिल्टर में डाला, उससे निकला जो तरल है उसको स्वस्थ पौधे पर डाला तो वो स्वस्थ पौधा भी क्या हो रहा था, संक्रमित हो रहा था, हो गया संक्रमित। तो फिर इसने दो निष्कर्ष दे दिए इवोनवस्की ने। पहली बात, पहली बात इसने ये कह दी कि ये जो तरल निकल रहा है इसमें कोई ऐसा घटक है जो बैक्टीरिया से छोटा है, तभी तो इससे निकला। अगर बैक्टीरिया जितना होता तो निकल नहीं पाता, कि बैक्टीरिया से छोटा होता है, पहली बात ये बोल दी। और दूसरी बात क्या बोल दी कि ये जो इसके अंदर जो भी घटक है, चाहे वो वायरस बैक्टीरिया कुछ नहीं, जो भी था हमें नहीं पता क्या था, पर जो भी था वो खुद एक विषैला पदार्थ छोड़ता है जो आगे पौधे को संक्रमित करता है। समझ में ही बात कि दो ही निष्कर्ष निकाले। पहले तो इसका एक्सपेरिमेंट आपके समझ में आया, तरल लिया संक्रमित पौधे से, उसको पोर्सिलन फिल्टर से निकाला, पोर्सिलन फिल्टर से प्राप्त तरल को स्वस्थ पौधे पे डाला तो वो पौधा भी क्या हो गया, संक्रमित हो गया। यानी कि इस तरल में जो संक्रामक घटक है, इन्फेक्शन रीजेंट है, वो बैक्टीरिया से छोटा है, और ये जो रीजेंट है वो कुछ ऐसा विषैला तरल छोड़ रहा है जो आगे पादप को संक्रमित कर रहा है। दो निष्कर्ष पता चले आपको, दोनों निष्कर्ष नोट डाउन कर लेना। इवोनवस्की के दोनों निष्कर्ष क्या थे। अब क्या था, इन्होंने इस संक्रामक घटक को, इन्फेक्शन रीजेंट को बैक्टीरिया ही कह दिया कि बैक्टीरिया का ही छोटा रूप है। समझ में आई बात? इन्होंने क्या किया कि बैक्टीरिया का ही छोटा रूप है, इवोनवस्की ने यह बात कह दी। तो फिर पेट दर्द हुआ, हुआ ना, तो पेट दर्द हुआ। वो वैज्ञानिक थे बेजेरिनिक, मार्टिनस बेजेरिनिक, ठीक है, यूरोप का था, नीदरलैंड का, ठीक। इन्होंने क्या किया, जो पीछे वाले का एक्सपेरिमेंट है उसी को यूज कर लिया कि तेरी कॉपी मैं करता हूं। तो क्या किया, संक्रमित पौधा, उससे तरल निकाला, पोर्सिलन फिल्टर से गुजारा, उससे जो तरल मिला पोर्सिलन फिल्टर से उसको स्वस्थ पौधे पे डाला तो वो भी संक्रमित हो गया। और इसने ये करके सीधा सामने बैठे थे इवोनवस्की, सामने थे बेजेरिनिक, और बोल दिया तूने जो दोनों निष्कर्ष दिए ना गलत है सरासर।
तो इवानोव्स्की भी आपकी तरह था कि ऐसे कैसे गलत है, आप सिद्ध करो इसको। तो सिद्ध किया उन्होंने, वो सिद्ध करना था ना, वो समझना आप किस तरह से इसने इसको डिस्क्राइब किया था। इसने कहा कि आप कह रहे हो कि ये बैक्टीरिया से छोटा है और बैक्टीरिया है, और बैक्टीरिया की एक खास बात होती है, आपको पता है। उन्होंने कहा कौन सी? उन्होंने कहा कि, कहा कि बैक्टीरिया है वो पोषक माध्यम जो होता है, न्यूट्रिएंट मीडियम, जो कि आपको पता होना चाहिए कार्बन, नाइट्रोजन, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा से बना होता है। और इसमें क्या होता है, जो जीवाणु है ना वो ग्रोथ करता है। किसमें? पोषक माध्यम में। देख लीजिए डायग्राम में, जिसको आप में आपको ये व्हाइट कलर की संरचना दिखाई दे रही है ना, ये बैक्टीरिया है जो इन पोषक माध्यम में जो पदार्थ है उनको भोजन के रूप में उपयोग कर रहा है और वृद्धि कर रहा है। ठीक है, बेजेरिंक ने कह दिया कि इवानोव्स्की जी आपके दोनों निष्कर्ष गलत है। तो फिर इवानोव्स्की जी ने कहा कैसे? तो बेजेरिंक जी ने कहा कि आपने कहा बैक्टीरिया से छोटा है और बैक्टीरिया है, तो आप मेरे को ये बताओ कि बैक्टीरिया तो पोषक माध्यम पर वृद्धि करता है ना, मैंने इसको आपके सामने रख रहा हूं, दो तीन हफ्ते मेरे साथ बैठे रहो, ये इस पे ग्रोथ नहीं करेगा। मतलब पोर्सिलन फिल्टर से जो तरल निकला था ना, याद रखना पोर्सिलन फिल्टर वो जिसमें संक्रमित पादप के तरल को डाला था, अब इस पोर्सिलन फिल्टर से जो तरल मिल रहा है ना, उसमें जो इंफेक्शन रीजेंट है ना, वो बैक्टीरिया नहीं हो सकता। पहली बात तो ये आपकी गलत है, बैक्टीरिया तो होता ही नहीं है, क्योंकि अगर बैक्टीरिया होता तो पोषक माध्यम में ग्रोथ करता है ना, लेकिन ये तो ग्रोथ कर ही नहीं रहा है। हाँ, ये बात आपकी सही है कि बैक्टीरिया से छोटा है, क्योंकि ये तो सीधी सी बात है, पोर्सिलन फिल्टर से वही गुजरेगा जो बैक्टीरिया से छोटा होगा। पहली बात तो ये गलत कर दी कि बैक्टीरिया नहीं है, समझ में आई बेजेरिंक की पहली बात, बैक्टीरिया नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उसने उस तरल को जो पोर्सिलन फिल्टर से मिला था उसको पोषक माध्यम पर रख के देख लिया, ग्रोथ हुई नहीं, तो बैक्टीरिया नहीं है। दूसरी बात बेजेरिंक ने कही कि आप कह रहे हो कि इस तरल में जो संक्रामक घटक है, मैं वायरस यूज नहीं कर रहा अभी तक, क्योंकि अभी तक किसी ने बताया नहीं है क्या, कि जो इंफेक्शन रीजेंट है वो विषैला पदार्थ छोड़ रहा है जो एक से दूसरे को प्रभावित करता है।
तो बेजेरिक ने कहा यह बात भी आपकी गलत है इवानोव्स्की जी। उन्होंने कहा कैसे? तो आप खुद सोचो कि कोई विषैला पदार्थ छोड़ेगा तो एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में, तीसरे से चौथे में जाएगा, तो उसका जो इन्फेक्ट है वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, प्रभाव है वो कम होगा जहर का, तो आप सीधा सा देख लो। लेकिन इससे जो तरल निकल रहा है ना, उसने पहले पौधे को ही उतना नुकसान पहुंचाया, दसवें पौधे को भी उतना नुकसान पहुंचाया, हजारवें पौधे को भी इतना ही नुकसान पहुंचाया। यानी कि ये जो तरल इसमें है उससे पदार्थ निकलेगा, वो टॉक्सिक नहीं होगा, विषैला नहीं होगा। तो फिर क्या बोले? तो इवानोव्स्की जी ने कहा सरेंडर, आप बता दो। तो उन्होंने कहा मैं तो बताऊंगा पर मेरी बात माननी पड़ेगी आपको। वो बोले मानेंगे। तो उन्होंने कहा क्या, पहली बात पोर्सिलन फिल्टर से निकलता है तो बैक्टीरिया से तो छोटा होगा, पहली बात। यह वायरस की विशेषता ही है, बैक्टीरिया से क्या होता है, छोटा। दूसरी बात, बाहरी माध्यम पर वृद्धि नहीं करेगा, पोषक माध्यम पर डालकर देख लिया ग्रोथ नहीं करा, लेकिन मैं किसी पादप में डालूं, किसी पौधे में डालूं, किसी जंतु में डालूं तो ये वहां पर वृद्धि करेगा। मतलब बाहरी माध्यम पर वृद्धि नहीं करेगा, लेकिन अंदर किसी जीवित होस्ट सेल में डाल दूं तो वहां पर ग्रोथ करेगा। दूसरी बात। तीसरी बात कि आप कह रहे थे कि विषैला तरल छोड़ेगा, विषैला तरल नहीं छोड़ेगा, संक्रामक तरल छोड़ेगा। क्या छोड़ेगा? संक्रामक तरल, जो एक पौधे से दूसरे पौधे में जाएगा तो उसको भी संक्रमित करेगा, विषैला नहीं है। तो इवानोव्स्की जी ने जो निष्कर्ष दिए थे उसमें तीसरा निष्कर्ष ये था कि ये जो तरल है इसमें जो भी पदार्थ है, जो संक्रामक घटक है, वो जो तरल छोड़ेगा उसको मैं ये कहूंगा संक्रामक जीवित तरल, कंटेजिन कंटेनिज्म वाइनम फ्लूइड, संक्रामक जीवित तरल नाम दे दिया किसने? बेजेरिनिक ने। और इसलिए ये कह सकते हैं कि बेजेरिनिक ने जो तंबाकू मोजेक रोग से तरल निकल रहा था या तंबाकू मोजेक रोग का कारण था उसको वायरस नाम दे दिया। और इसलिए इनको क्या कहते हैं? फादर ऑफ वीरोलॉजी। वीरोलॉजी का मतलब क्या है? वायरस का अध्ययन। और ये वीरोलॉजी है ना, ये माइक्रोबायोलॉजी माइक्रोबायोलॉजी की एक शाखा है। सूक्ष्म जीवों का अध्ययन माइक्रोबायोलॉजी में किया जाता है और उसी की एक शाखा है कौन सी? वीरोलॉजी, और जिसका फादर कौन है? बेजेरिनेक।
तो ये वायरस की खोज थी। मेयर के एक्सपेरिमेंट कुछ नहीं, पादप, संक्रमित पादप की पत्ती को स्वस्थ पादप से रगड़ा और इसने क्या नाम दे दिया, तंबाकू मोजेक रोग। ठीक है, इवोनवस्की दो निष्कर्ष निकाले, पोर्सिलन फिल्टर से निकल गया तो बैक्टीरिया से छोटा, दूसरा ये विषैला तरल छोड़ेगा, विषैला तरल छोड़ेगा तो फिर क्या है, एक पादप से दूसरे पादप को संक्रमित करेगा। दोनों को गलत साबित कर दिया बेजेरिनिक ने। इवोनवस्की के एक्सपेरिमेंट को गलत किसने साबित किया था, बेजेरिनिक ने। इसने क्या कहा, जो दो तीन बातें मैंने आपको बताई है यही वायरस की विशेषताएं हैं जो आगे मैं आपको बताऊंगा फिर से। ठीक है, तो अब वायरस नाम मैं कहूं तो मार्टिन, मार्टिनस बेजेरिक ने दिया। यहां पर वायरस की खोज हुई और इन्होंने एक काम और कर दिया कि जो टबाक टोबैको मोजेक वायरस है ना, जो रोग था, उसका नाम बदलकर क्या कर दिया, मेयर ने तो क्या किया था, तंबाकू मोजेक डिजीज, अब डिजीज को हटाकर क्या लिख दिया, वायरस। और यहां से मेरे दोस्तों वायरस की खोज होती है। इतिहास में वायरस के अपने साक्ष्य प्राप्त कर लिए, एडवर्ड जेनर की वैक्सीन प्राप्त कर ली। उनको नहीं पता था कि ये हो किससे रहा है, लेकिन उन्होंने वैक्सीन बना दी। लुई पाश्चर ने भी यही किया। लेकिन वायरस की खोज टोबैको मोजेक डिजीज शुरू होती है मेयर, इवोनवस्की और बेजेरिनिक तीनों के एक्सपेरिमेंट। अब आप वो विशेषताएं पढ़ते हो ना, रटी रटाई, होस्ट सेल के अंदर जीवित होता है, बाहरी माध्यम में निर्जीव होता है, वो कैसे हुआ था, रटना नहीं है, मास्टर बता देते हैं ये लो विशेषताएं लिख लो किताबों की रटी हुई ये लो। अरे साहब ये प्राप्त कैसे हुई विशेषता ये तो बताओ। तो ये इस एक्सपेरिमेंट से प्राप्त हुई मेरे दोस्तों। समझ में आई बात? वायरस की खोज कर ली है हमने, अब वायरस की परिभाषा, संगठन, संरचना, आकार और वर्गीकरण करते हैं मेरे दोस्तों। तो चलते हैं आगे की तरफ और बात आती है सबसे पहले पोषक माध्यम, ध्यान रखना क्या होता है, ठीक है। वायरस की परिभाषा, विशेषता, संगठन, संरचना, पढ़े आगे देखो। अब ध्यान रखना, एक पीछे बात और बताता हूं आपको कि यहां पर टोबैको मोजेक वायरस की खोज हो गई थी, तो याद रख लेना आप, पहला खोजा गया वायरस, वायरस दो तरह के होते हैं, पादप वायरस और जन, जंतु वायरस, प्लांट वायरस और एनिमल वायरस। तो पहले खोजा कौन सा गया था, पादप वायरस, सामने है आपकी सारी बातें। और खोजा भी कौन सा गया था, टोबैको मोजेक वायरस। और अगर बात कर ले जंतु वायरस की, तो येलो फीवर जो होता है आर्बो वायरस से, वो जंतु वायरस था जिसको पहला खोजा गया था। बहुत बहुत बाद की बात है। अब <clears throat> यहां पर बेजेरिंक ने सिर्फ बता दिया था वायरस की विशेषता, उसकी आकृति कैसे होती है, उसका आकार कैसा होता है, ये बात वो नहीं बता पाए। क्यों नहीं बता पाए, उसका भी एक कारण है। 1990 के दशक के बाद की बात, उस समय इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज नहीं हुई थी। 1971 में जाकर नोलो रस्का ने इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज की थी, तब हम वायरस को देख पा रहे थे। उससे पहले वायरस को देखा नहीं जा सकता था, इसलिए उसके आकार और आकृति के बारे में कुछ नहीं बताया बेजेरिंक ने। अब बताता भी कैसे, रात को सपने में वायरस आते थे, गाना गा के ही संतुष्ट हो जाता था, मेरे ख्वाबों में जो आए उससे कहो कभी सामने तो आए, लेकिन सामने नहीं आ पाया। क्यों नहीं आ पाया? क्योंकि सीधी सी बात है, उसको देख नहीं पा रहा था। कल्पना कर ली थी कि हाँ ऐसे ऐसे कुछ होता होगा, लेकिन दोस्तों ये विज्ञान की अगर मैं बात करूं तो उसमें बहुत बड़ी खोज थी, एक तो वैक्सीन की और एक वायरस की। ठीक है, उस समय मतलब जो आईक्यू लेवल था वैज्ञानिकों का बहुत ही ज्यादा अच्छा था। देख लो आप सीधे एक इमेज करके देखो ना आप, कि आपको ये नहीं पता कि कोरोना हो किससे रहा है और आप उसकी वैक्सीन बना दो। अब जैसे अभी की मैं वर्तमान की बात करूं, कोरोना के बारे में सबको पता है कोरोना किससे हो रहा है, लेकिन वायरस की जो वैक्सीन बनी है उसमें कितना टाइम लगा है, अभी भी पूर्ण रूप से इसकी चर्चा बाद में करेंगे। और उस समय जब यह पता ही नहीं था कि ये हो किससे रहा है और फिर भी वैक्सीन बना दी, तो किस तरह के रहे होंगे वो वैज्ञानिक, हम कल्पना भी नहीं कर सकते। तो बात करते हैं वायरस की, विषाणु की परिभाषा और उसकी उत्पत्ति। सीधी सी बात है जो आपको किताबों में मिलती है कि वायरस विषाणु विष का अणु, क्लियर है। लैटिन भाषा का शब्द है वीरस, उससे प्राप्त हुआ है वीरस, लैटिन भाषा का शब्द, जिसका मतलब क्या है? मतलब यह है कि विषैला तरल। क्या है? विषैला तरल। डेफिनेशन की बात करूं मैं तो इसकी विशेषता के आधार पर इसकी डेफिनेशन मैं बता सकता हूं। कैसे? कि ये अकोशिकीय परजीव है, अकोशिकीय प्रजीव। अकोशिकीय मतलब सेल नहीं होती, प्रजीव मतलब जो सजीव भी है और निर्जीव भी है। और ये सजीव और निर्जीव का एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया कि जब पोषक माध्यम में था तब निर्जीव था, ग्रोथ की नहीं थी, और जब तंबाकू मोजे, तंबाकू के पादप में गया था तो सजीव हो गया। हो गया था या नहीं हो गया था? हो गया था। तो ये क्या है? प्रजीव है। सजीव और निर्जीव दोनों की बातें व्यवहार करता है। सेल थ्योरी आपने पढ़ी होगी, स्वान और स्लाइडेन पढ़ी होगी, रॉबर्ट विर्चोफ, नया कोशिका सिद्धांत, ये उसका पालन नहीं करता क्योंकि ये कोशिका है ही नहीं, कोशिका होती तो पालन करता। ठीक है, बढ़े आगे बढ़े। वायरस की परिभाषा और उत्पत्ति, उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द वीरस से हुई थी, जिसका मतलब क्या है? विषैला तरल। खुद विषैला है, दूसरे में फैलेगा तो संक्रामक पदार्थ के कारण। ठीक है, इवोनवस्की ने कह दिया था कि विष छोड़ता है जिससे आगे का आगे ये फैलता है, गलत बात, खुद विषैला है, लेकिन ये जो छोड़ेगा ना वो क्या है, टॉक्सिक नहीं होगा। समझ में बात? बढ़े आगे। अब बात आती है इसके संगठन की। कोई भी वायरस, कोई भी वायरस, चाहे वो पादप वायरस हो चाहे वो जंतु वायरस हो, <clears throat> उसके संगठन में दो चीजें होती है मेरे दोस्त। एक तो होता है न्यूक्लिक अम्ल, न्यूक्लिक एसिड, और साथ में होती है प्रोटीन। तो इनको संयुक्त रूप से यह भी कह सकते हैं वायरस है वो न्यूक्लियोप्रोटीन है। <coughs> क्या है? न्यूक्लियोप्रोटीन। अब न्यूक्लिक अम्ल डीएनए और आरएनए दो प्रकार के होते हैं, आप सभी को पता होगा। तो वायरस है उसमें न्यूक्लिक अम्ल एक ही होगा, या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, और उसके साथ क्या जुड़ी होगी? प्रोटीन। संगठन की बात करें तो या तो डीएनए होगा, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, या आरएनए होगा, राइबोज न्यूक्लिक एसिड, साथ में प्रोटीन होगी। ठीक है, तो डीएनए और आरएनए में से इन दोनों में से कोई एक प्लस में ये तो कंपलसरी होगी होगी, इन दोनों के जुड़ाव से क्या बनेगा? वायरस। अब डीएनए और आरएनए में न्यूक्लिक एसिड के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। डीएनए डबल स्टैंडर्ड भी होता है और सिंगल स्टैंडर्ड भी होता है, यानी कि इसमें दो रज्जुक दिखाई दे रहे हैं ना, ये वाले, ऐसा भी होता है और एक वाला भी हो सकता है। लेकिन आरएनए हमेशा सिंगल स्टैंडर्ड होता है, एक रज्जुक वाला। अब इनके बारे में थोड़ी सी चर्चा हम कर लेते हैं, थोड़ी सी लिटिल। न्यूक्लिक अम्ल है, प्रत्येक न्यूक्लिक अम्ल में न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। क्या होते हैं? न्यूक्लियोटाइड्स। मैं थोड़ा सा जल ग्रहण कर लूं क्या?
प्रत्येक न्यूक्लिक अम्ल में क्या होते हैं मेरे दोस्तों? न्यूक्लियोटाइड्स। कोई समस्या? अब ये जो न्यूक्लियोटाइड्स है ना दोस्तों, इनका निर्माण तीन संरचना से होता है, पेंटोज शर्करा, नाइट्रोजनी क्षारक और फॉस्फोरिक समूह। पेंटोज शर्करा, नाइट्रोजनी क्षारक और फॉस्फोरिक समूह। इसमें आ जाओ, दिखाता हूं आपको। ये जो है ना, ये पेंटोज शर्करा है, यहां पे भी दिखाई दे रही होगी आपको, ये पेंटोज शर्करा है। इसके साथ में ये चीजें जुड़ेगी, ये है नाइट्रोजनी क्षारक, और एक जुड़ता है फॉस्फोरिक समूह H3PO4, और इन तीनों के जुड़ने से न्यूक्लिक एसिड का निर्माण होता है, जिसको हम डीएनए और आरएनए कहते हैं। अब डीऑक्सीराइबोज और राइबोज, ये आपको पता होगा, इसकी पेंटोज शर्करा से नाम आया है, देख लीजिए यहाँ पे, ये राइबोज शर्करा है तो आरएनए का नाम क्या हुआ? राइबोज न्यूक्लिक अम्ल। ये डीएनए की पेंटोज शर्करा है तो आप देख सकते हैं इसको, इसकी जो पेंटोज शर्करा उसको क्या कहते हैं? डीऑक्सीराइबोज। तो इसका नाम क्या हुआ? डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। नाइट्रोजनी क्षारक पांच होते हैं, मैं बता देता हूं, adenine, guanine, thymine, cytosine, uracil. कितनी होती है? पांच। और पांच में से प्रत्येक न्यूक्लिक अम्ल में इसमें कितनी होगी? चार, सॉरी, और इसमें भी कितनी होगी? चार। पांच होती है, दोनों में कितनी कितनी होती है? चार चार, तीन तीन दोनों में सेम, एडिनिन, गुआनिन और साइटोसिन, ये इसमें भी होगी और इसमें भी होगी। इसमें अलग कौन सी होगी, इसमें अलग कौन सी होगी? इसमें अलग होती है थाइमिन और इसमें होती है यूरेसिल। ये वाली यूरेसिल मैं थोड़ा सा साफ करके और बताता हूं आपको। ये देखो, साइटोसिल, गुआनिन और एडिनिन, एडिनिन, गुआनिन और साइटोसिल। ये थाइमिन, ये थाइमिन है वो केवल किसमें होती है? डीएनए में। और ये जो यूरेसिल है ना, ये केवल किसमें होती है? आरएनए में। ये आप ध्यान रखना है कि नाइट्रोजनी क्षारक तीन तीन दोनों में सेम, अलग कौन सी होती है? थाइमिन होती है, वो डीएनए में होती है, और यूरेसिल किसमें होगी? आरएनए में। साथ में इसके क्या जुड़ेगी? प्रोटीन। प्रोटीन जुड़ते ही क्या बन जाएगा? वायरस। ये जीवाणु भोजी बैक्टीरियोफेज वायरस है, ठीक है, जिसमें सिर, ग्रीवा और टांगे होती है। ये एडिनो वायरस है, ये कोरोना के जैसा ही होता है लगभग। और ये एचआईवी वायरस है, ठीक है, अब इनमें होगा क्या, या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, प्लस में क्या होगी, प्रोटीन। तो आपको संगठन पूछ ले वायरस का तो भूलना ही मत, वायरस में न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन जुड़कर वायरस का निर्माण करेगी। न्यूक्लिक एसिड या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, दोनों में से कोई एक प्रोटीन कंपलसरी होती है। तो किसका निर्माण हो जाएगा मेरे दोस्तों, वायरस का। वायरस की उत्पत्ति कर दी, वायरस का संगठन कर दिया, वायरस की परिभाषा कर दी। अब आगे बढ़ते हैं आकार और आकृति में। तो सबसे पहले आकार याद रखना है आपको, वायरस का आकार 15 नैनोमीटर से 400 नैनोमीटर के बराबर होता है। ये देख लो डायग्राम, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना आप, ये आपके बहुत काम आएगा दोस्तों। माइटोकॉन्ड्रिया और बैक्टीरिया उससे भी छोटा होता है कौन है, वायरस। कौन छोटा होता है, वायरस। देख लो रेंज कितनी है इसकी, 15 से 400 नैनोमीटर। बैक्टीरिया माइटोकॉन्ड्रिया इससे बड़े होते हैं। ये human red blood cells, yeast का दे रखा है, plant cell, animal cell, paramecium, human egg, frog egg का दे रखा है, फ्रूट फ्लाई दे रखी है, चिकन एग मुर्गी का अंडा, लीवर दे रखा है, ब्रेन दे रखा है, हार्ट दे रखा है, ह्यूमन शिशु अवस्था में जो लंबाई दे रखी है, देख लीजिए इसको, सभी की लंबाई है। तो आप देख सकते हो कि वायरस परमाणु, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन इन तीनों से बड़ा होता है, बाकी सभी से छोटा होता है। माइटोकॉन्ड्रिया सूत्रकणिका कोशिका का पावर हाउस, उससे भी छोटा होता है कौन, वायरस। समझ में आई होगी बात आपको, कोई समस्या इसमें? वायरस का आकार पता चला। अब बढ़ते हैं वायरस की आकृति। अलग अलग प्रकार की शेप शेप होती है वायरस की, ठीक है। गोलाकार भी होता है जैसे कोरोना वायरस है, षटकोणीय आकार का भी होता है, जटिल भी होता है, कॉम्प्लेक्स। देखते हैं ये लो जी वायरस का शेप। हेलिकल, हेलिकल का मतलब क्या होता है, गोलाकार लंबवत होगा लेकिन मध्य से क्या होगा, खोखला होगा। ये क्या होगा, हेलिकल, पेचदार कहते हैं हिंदी में। कॉम्प्लेक्स जटिल, ये वाला, ठीक है। इन सभी में से सबसे ज्यादा जटिल यही लग रहा है। इसमें क्या होता है, शीर्ष, ग्रीवा और भुजाएं, ये तीन भागों में बढ़ता है, जिसको क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स। पॉलीहाइड्रल, पॉलीहेड्रल षटकोणीय आकार का होगा जिस पर प्रोटीन है वो कम होगी। और इनवेलप्ड, इनवेलप्ड का मतलब क्या होता है? प्रोटीन से घिरा हुआ, गोलाकार होगा लेकिन प्रोटीन से क्या होता है? घिरा हुआ होता है, जैसे अपना कोरोना वायरस होता है। कोरोना वायरस इनवेलप्ड होता है। इनवेलप्ड का मतलब क्या होता है? घिरा हुआ। और घिरा किससे होगा? प्रोटीन से। तो ये वायरस की आकृति आपके सामने साझा कर रहा हूं मैं, इसको देख लीजिए और बढ़ते हैं फिर आगे। वायरस की विशेषताएं, तो बेजेरिनिक वाली विशेषताएं वही वायरस की विशेषताएं। पहले क्या, बैक्टीरिया से छोटा होता है इसलिए पोर्सिलन फिल्टर से निकल जाता है, कंफर्म। दूसरी बात, किसी बाहरी माध्यम पर यह क्या होता है? डेड होता है, मृत होता है। लेकिन अगर किसी होस्ट सेल पे चला जाए, किसी पादप या जंतु में चला जाए, तो ये वहां पर रेप्लिकेट करेगा, प्रतिकृति करेगा और गुणन करेगा, मल्टीप्लाई। तो ये वहां पर क्या करेगा? अपनी संख्या को बढ़ाएगा। दूसरी विशेषता है इसकी कि बाहरी माध्यम तो ये डेड है, लेकिन अगर किसी अंदर चला गया तो वहां पर तो फिर ये अपना काम चालू कर देगा। इसका जो गुण है कि रेप्लिकेट होता है होस्ट सेल के अंदर, रेप्लिकेट का मतलब फोटोकॉपी बनाता है अपनी, तो बहुत सारी संख्या हो जाएगी और फिर उसको खत्म करना चालू कर देगा जिसके अंदर गया, जिसने इसको कहा आ जाओ अपने अंदर, उसी को ये खत्म कर रहे हैं। ठीक है। तीसरी विशेषता, <clears throat> वायरस है उससे एक संक्रामक जीवित तरल निकलता है। ठीक है, कंटेजिनम वाइनम फ्लूइड निकलता है। मैं बता देता हूं आपको, पहली विशेषता बैक्टीरिया से छोटा। अब बैक्टीरिया से छोटा क्यों है ये आपको बता दिया, पोर्सिलन फिल्टर याद रख लेना, कोई समस्या इसमें। दूसरी बात आपको बताई थी इसमें मैंने कि ये बाहरी माध्यम में क्या होता है? निर्जीव होता है। बाहरी माध्यम में क्या होता है? डेड होता है। लेकिन होस्ट सेल के अंदर किसी पादप या जंतु में क्या होगा? सजीव होगा, जीवित होगा। यह बात भी बेजेरिनिक ने बताई थी। या आप किताबों में जो रटी रटाई विशेषता पढ़ते हो बेजेरिनिक वाली ही है, समझ में आई बात। उसके बाद में संक्रामक जीवित तरल छोड़ता है, जिससे एक पादप से दूसरा पादप, या मैं ये कहूं कि एक जंतु से दूसरा जंतु है वो संक्रमित होता है। ये थी मेरे दोस्तों वायरस की विशेषताएं। पुराने वाली बातें आपके दिमाग में आ रही है ना, इतिहास में वायरस के साक्ष्य है, रोग हो रहे थे वायरस से, लेकिन लोगों को ये नहीं पता था कि वायरस से हो रहे थे, बैक्टीरिया से हो रहे थे या क्या थे। उसके बाद में वायरस की खोज कर दी तीन वैज्ञानिक मेयर, इवानोव्स्की और बेजेरिनिक ने, इन्होंने खोज की तो फिर इलेक्ट्रोमाइक्रोस्कोप की खोज हुई। इलेक्ट्रोमाइक्रोस्कोप की खोज हुई तो फिर इसके आकार, आकृति, विशेषताएं और परिभाषा, शब्द, ये तो पहले ही आ चुके थे। आकार और आकृति इलेक्ट्रोमाइक्रोस्कोप के बाद आई। अब फिर अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग वायरसेस को देख लिया, उनकी विशेषताएं बता दी, कौन किसको संक्रमित करता है, ये सारी बातें कर दी उन्होंने, ठीक है। तो फिर उन्होंने क्या किया, वायरस का वर्गीकरण कर दिया। वायरस का वर्गीकरण किया ना दोस्तों, तो उसमें आपको दो चीजें ध्यान रखनी है। पहली बात कि उसके अंदर जो न्यूक्लिक एसिड है वो डीएनए है कि आरएनए, डीएनए है कि आरएनए। दूसरी बात, डीएनए है, अगर डीएनए है न्यूक्लिक एसिड तो वो द्विरज्जु की है या एक रज्जु की। द्विरज्जु की एक रज्जु की बताइए आपको, या इस तरह से, ठीक है, सिंगल स्टैंडर्ड है या डबल स्टैंडर्ड। तीसरी बात, इनवेल्प्ड है या अनइनवेल्प्ड है, मतलब घिरा हुआ है या खुला है आवरण। तीन चीजों के आधार पर इसका वर्गीकरण किया। कितने? तीन ही। पहला डीएनए के है या आरएनए है, दूसरा डीएनए है तो सिंगल स्टैंडर्ड है या डबल स्टैंडर्ड है, तीसरी बात कि वो इनवेलप्ड है या अनइनवेलप्ड है, मतलब घिरा हुआ है या खुला हुआ आवरण है। और उसी से क्लासिफिकेशन हो गया। क्लासिफिकेशन को देखो, कुछ चीज आपको मिलेगी, इसके लिए हमें आपके सामने आया हूं और आप मेरे सामने बैठे हो। देखो, पहला डीएनए वायरस, उसमें डबल स्टैंडर्ड, सिंगल स्टैंडर्ड, ये एक ही तरह का होता है। अनइनवेल्प्ड, ये दो प्रकार का, इन इनवेलप्ड और अनइनवेलप्ड। आरएनए वायरस, अपने को यहीं से चलना है। आरएनए वायरस, RNA virus, positive RNA, negative RNA, positive negative RNA, positive RNA via DNA, यानी कि वो आरएनए जो डीएनए से मिला है, पॉजिटिव नेगेटिव, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव के आधार पर इसको डिवाइड किया गया। अब देखो कुछ मिलेगा आपको मेरे दोस्तों, यहां पे ध्यान से देखोगे तो। पहली बात आरएनए वायरस, दूसरी बात पॉजिटिव आरएनए, तीसरी बात इनवेलप्ड। क्या बताया मैंने? आरएनए वायरस, आरएनए में कौन सा? पॉजिटिव आरएनए, और पॉजिटिव आरएनए भी कौन सा? इनवेलप्ड। इनवेलप्ड का मतलब घिरा हुआ। और ये कौन है? ये वही है जी अपना कोरोना वायरस। ये लो आ गया ना। अब यहां से पूरी कहानी चालू होती है जो अपने इसलिए यहां पे आए हैं। ये तो इससे पहले मैंने जो क्या बोलते हैं बीज रखा है वायरस का, कि वायरस क्या था। अब समझ में आया वायरस कहां से आया। इतिहास से शुरू हुआ था, मेयर से आया, मेयर से इवोनवस्की, इवोनवस्की से बेजेरिनिक, और फिर बहुत सारे वैज्ञानिकों ने इनको डिवाइड कर दिया और एक क्लासिफिकेशन दे दिया जिसमें आरएनए, पॉजिटिव आरएनए, इनवेलप्ड आरएनए है, वो कौन है? अपना कोरोना वायरस। देख लो, पता चला कोरोना वायरस है वो किस प्रकार का वायरस है। एक आरएनए वायरस है, पॉजिटिव आरएनए है और अन सॉरी इनवेलप्ड वायरस है। अनइनवेलप्ड नहीं है, इनवेलप्ड वायरस है। इनवेलप्ड का मतलब क्या होता है? जो घिरा हुआ होता है। बड़े तो हमने मैंने शुरू में बताया था इतिहास के साक्ष्य, वायरस की खोज और उसके साक्ष्य, तीसरी बात वायरस की परिभाषा, उत्पत्ति, और क्या बताया था विशेषताएं, आकार, आकृति, संगठन। चौथा बताया था वायरस का क्लासिफिकेशन हो चुका है। अब बचे हैं तीन पॉइंट, कोरोना, नई स्ट्रेन, वैक्सीन। करें करते हैं। अब कोरोना वायरस जो पीछे वाला था ना दोस्तों, सॉरी ये वाला, ये क्लासिफिकेशन उन्नीस सौ मतलब साठ के लगभग दे दिया था। जैसे जैसे खोज होती गई वैसे वैसे क्लासिफिकेशन चलता गया। अब क्या हुआ, बात है मेरे दोस्तों 1920 की। कौन से सन की? 1920 की।
अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में मुर्गों में कोई रोग फैला। मुर्गे पता है आपको, acute respiratory syndrome, acute respiratory syndrome जिसको नाम दिया गया था। उससे क्या है, मुर्गों में सांस लेने में दिक्कत हो रही थी और मुर्गों में मौतें हो रही थी, एक मुर्गे से दूसरे मुर्गे में फैल रहा था, तो मुर्गों को आइसोलेट किया गया, उनको नष्ट किया गया, जो भी किया गया था 1920 में। उसके बाद में 1940 के लगभग दो मामले ऐसे आए जिसमें चूहों में माउस हेपेटाइटिस रोग फैल रहा था, जो कि उनके रेस्पिरेटरी सिस्टम को डैमेज कर रहा था। ये 1920 और 1940 की तक की बात है। 1960 में ऐसा क्या हुआ था कि जो ये वायरस है जिसको मैं कोरोना बोल रहा हूं, ये तब तक सिर्फ जंतुओं में था। 1920 का जो मामला था, 1940 के जो दो मामले थे, 1960 के लगभग कुछ मामले ऐसे आए जिसमें ये जो वायरस है वो जंतुओं में से मानव में आने लग गया। जंतुओं से किसमें आने लग गया? मानवों में। तो फिर इसकी स्टडी की गई और दो चीजें बताई वैज्ञानिकों ने, एक तो जूनोटिक वायरस और एक जूनोटिक स्पिलओवर। ये क्या होता है समझिएगा इसको। जूनोटिक वायरस प्राणीजन्य विषाणु, इसमें क्या होता है, जंतु से जंतु में संक्रमण, कि कुत्ते से कुत्ते में, बिल्ली से बिल्ली से, मुर्गे से मुर्गे में, चमगादड़ से चमगादड़ में, उसको क्या कहते हैं, जूनोटिक वायरस। जूनोटिक स्पिलओवर क्या होता है कि जब वायरस जंतु से मानव में संक्रमण करे, जंतु से किसमें संक्रमण करे, मानव में, तो उसको कहते हैं जूनोटिक स्पिलओवर। और यही हुआ था कोरोना के मामले में 1960 में। 1960 में खोज हो गई थी, ठीक है, खोज शुरू हो गई थी पैंसठ के लगभग दो वैज्ञानिक थे, उन्होंने बताया था, कैसे बताया था वो बात करते हैं। पहले इन दोनों चीजों को समझना। जूनोटिक वायरस मैंने आपको बताया कि जब वायरस है वो जंतु से जंतु में संक्रमण करे, और जूनोटिक स्पिलओवर में क्या होता है कि जब वायरस जंतु से मानव में संक्रमण करे, और यह सबसे ज्यादा डेंजरस होता है मित्रों, यही महामारी का रूप लेता है।
ठीक है, अब आते हैं फिर कोरोना वायरस पर कि जब ऐसे मामले आने लगे कोरोना वायरसेस के, तो फिर इस पर अध्ययन शुरू हुआ और दो वैज्ञानिक थे, जून एल्मीडा और टोलेयर, डेविड टोयरेल, दो वैज्ञानिक, जून एल्मीडा स्कॉटलैंड का था और डेविड टोयरेल कहां का था, ब्रिटेन का था। इन्होंने खोज की तो कोरोना पर जो प्रोटीन की जो लेयर होती है ना, वो क्राउन प्रिंस के जो मुकुट होते हैं उस पर देखा होगा इस तरह से डंडी होती है, उसके समान है या मोतियों की माला के समान है, इस तरह से, इसी तरह से होता है क्राउन, इसी तरीके की लेयर है। तो उस लेयर को लैटिन भाषा में क्या कहते हैं, कोरोना, और उसी से क्या आया, कोरोना। लैटिन भाषा के शब्द कोरोना से लिया गया, जिसका मतलब क्या होता है, मोतियों की माला या मुकुट, और उसी से नाम आया कोरोना। कब, 1965 में। कौन से वैज्ञानिक थे, जून एल्मिडा और टोयरेल, ठीक है, एक ब्रिटेन का था और एक कहां का था, स्कॉटलैंड का। और उन्होंने नाम रखकर फिर भेज दिया international committee on tax, international committee of virology, ठीक है, international committee on taxonomy of virology, ठीक है, international committee on taxonomy of virology, जो वायरस के नाम को वर्ग मतलब पंजीकृत करती है। जैसे आईयूसीएन पढ़ा होगा आपने, ठीक है, उसी तरीके से ये कमेटी है जिसको कहते हैं ICTV, international committee of committee on taxonomy of virus. इसने 1971 में इस कोरोना नाम को मान लिया, यानी कि कोरोना था मेरे दोस्तों, उसके बारे में 1971 में मतलब लीगल जो नाम है वो दे दिया गया था। अब फिर क्या हुआ, कोरोना है वो 45 प्रकार के होते हैं जिसका क्लासिफिकेशन अलग अलग वैज्ञानिकों ने किया। खोज का पूछ ले, नाम का पूछ ले तो एल्मीडा और टॉय रेल ने किया। कोई समस्या इसमें? कोई दिक्कत नहीं, बड़े आगे। अब बात आती है नाम की उत्पत्ति कर ली हमने कोरोना की, अब वर्गीकरण करते हैं। वायरस है उसमें दो तीन चीजें होती है वर्गीकरण में, एक उसका ऑर्डर, फैमिली, सब फैमिली और जीनस, ठीक है। ऑर्डर, फैमिली, सब फैमिली और जीनस। ऑर्डर है वो अलग अलग वायरसेस का अलग अलग होता है, हम उनका नहीं पढ़ेंगे, हम सिर्फ पढ़ेंगे तो कोरोना का पढ़ेंगे। अब यहां से पूरी कहानी शुरू होती है, ध्यान रखना, समझ में आई बात। मैंने कहा कि जो कोरोना वायरस है उसका ऑर्डर आपसे पूछ ले कि कोरोना वायरस का ऑर्डर कौन सा है, तो आपको याद रखना है नाइडोवायरल्स। क्या है? नाइडोवायरल्स। फैमिली पूछ ले तो याद रखना है फैमिली क्या है, कोरोना विरिडे। कोरोना विरिडे। सब फैमिली दो होती है, कोरोना वीरिने और टोरा वीरिने। चार बातें, पहली इसका ऑर्डर, ऑर्डर क्या है, नाइडोविरिड विरेलस, ठीक है, नाइडोविरेलस। इसकी फैमिली की बात करूं तो फैमिली कौन सी है, कोरोना विरिडे। सब फैमिली एक तो है कोरोना वीरिने और एक है टोरोविरिने। अब जो कोरोना वीरिने है इसके कितने रूप है, चार, ये चार जीनस है, अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा। इसके दो है, टोरोवीर, टोरोवायरस और बेफिनी वायरस। कितने प्रकार के होते हैं, 45 प्रकार के। अब थोड़ा सा ध्यान देना इधर, एल गामा और डेल्टा ये सिर्फ जंतुओं में है, अभी जंतु से जंतु में फैले हैं, जंतु से मानव में नहीं फैले। जंतु से मानव में फैले हैं दो ही, अल्फा और बीटा, जो कितने प्रकार के, सात, ठीक है। यहां पे इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान से समझना। मैंने कहा कि ये सारे के सारे जंतुओं में होते हैं 45 प्रकार के, लेकिन जंतुओं से मानव में सिर्फ दो ही टाइप के आते हैं, अल्फा और बीटा। एक ह्यूमन कोविड 229A, human Covid 229E, human Covid NL63, human Covid HKU1 और ह्यूमन कोविड OC43। चार, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इसको नोट डाउन कर लेना। ये जो कोरोना थे उनके सामान्य लक्षण थे, खांसी, जुकाम, जो सामान्य अपने रेट्रोवायरस से जो होते हैं, सॉरी नासा विषाणु से जो होते हैं। ये जो चार थे ना, दो तो अल्फा के और दो बीटा के, ये सामान्य थे। नाम लिख लो इनके, ठीक है, नोट डाउन कर लो, पेपर में पूछ सकते हैं ये कोरोना का कौन सा रूप है, तो कौन सा है, अल्फा और बीटा। समझ में आई बात। एच कोविड यानी कि ह्यूमन कोविड 229E, ये 229E ये प्रोटीन की लेयर के अकॉर्डिंग नाम दिया गया है, ठीक है, इतना डीप अपने को नहीं जाना। जो तीन जो भयानक हुए वो तीन कौन कौन से है? SARS COVID one, MERS COVID और SARS CoV-2, जिन्होंने भयानक स्थिति पैदा की थी। ये जो दो दो है ना, अल्फा और बीटा के, ये सामान्य लक्षण प्रतीत कर रहे थे। जैसे मैं बोलूं कि खांसी, जुकाम, नाक से तरल जो जुकाम में होता है। इनकी चर्चा मैंने इसलिए नहीं की यहाँ पे क्योंकि ये आपको पता होने चाहिए जंतुओं से जंतुओं में फैलते हैं, ठीक है। ये टोरो वायरस, इसमें क्या होता है, मानव में होता है लेकिन भयानक नहीं होता, बहुत ही कम इफेक्टेड होता है। अपने को डायरिया, दस्त लगना, ये लक्षण प्रतीत होते हैं। जर्मनी में यह हुआ था, ठीक है। ये जो बेफिनी वायरस है ये सफेद मछली में पाया गया था, ठीक है, और ये भी इतना ज्यादा इफेक्टेड नहीं है। मेन है ये, इनकी बात कर रहा हूं मैं, अल्फा बीटा दो की। और बीटा वायरस है ये। पहले तो कोरोना क्या है आपको बता दिया, आरएनए वायरस है। आरएनए वायरस में भी पॉजिटिव आरएनए है और क्या है, इन्वेल्प्ड है। अब कोरोना वायरस 45 प्रकार के जिनका अलग अलग क्लासिफिकेशन किया है हमने, ठीक है। अब ये बात नहीं बताता, सीधा बता देता लो जी SARS, पर है क्या ये तो पता होना चाहिए। पृष्ठभूमि के बिना आधा अधूरा ज्ञान नहीं दूंगा, पृष्ठभूमि जरूरी है। तो आपको बता दिया कोरोना वायरस चार प्रकार का, अल्फा, बीटा, गामा और डेल्टा। गामा और डेल्टा अभी तक सिर्फ जंतु से जंतु में ट्रांसमिटेड हुए हैं, जंतु से मानव में नहीं हुए। अगर हो गए तो क्या दुष्परिणाम होंगे, अभी तक इसकी कोई स्टडी नहीं है। अल्फा और बीटा, अल्फा के दो प्रकार जो मानव में आ चुके हैं, सामान्य जुकाम। बीटा पांच प्रकार का, जिसमें से दो है वो सामान्य है। इन चारों के नाम लिख लेना मेरे दोस्तों, कई बार पूछ लेता है कि ये किसका रूप है कोरोना का, अल्फा बीटा बड़े लेवल पे, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले SARS कोविड वन की। SARS COVID one, SARS COVID one आपको पहले पता होना चाहिए कौन कौन से देशों में फैला था। ये मैप आपके सामने, ठीक है। ये लगभग उनतीस देशों में फैला था। पहला इसका जो मामला था वो 2002 में चीन में आया था। 8000 लोग संक्रमित हुए थे, साढ़े पौने आठ सौ यानी कि सात सौ पचहत्तर तक के व्यक्तियों की इसमें मौत हुई थी, 775 लगभग है, ठीक है। 2004 में खत्म हो गया था। सिम्टम्स जो कोरोना वाले हैं, सांस लेने में तकलीफ, सांस लेने में तकलीफ, खांसी आना, हल्का बुखार, गला अवरुद्ध होना, ये सारे लक्षण थे। पूरा नाम याद रख लेना SARS CoV-2 का, severe acute respiratory syndrome corona virus, ये पूरा नाम पूछ सकता है आपको। SARS कोविड वन 2002 में फैला था चीन में।
8000 लोग संक्रमित हुए थे, उनतीस देशों में फैला था, ठीक है। और याद रख लेना है, थोड़ा सा और बता देता हूं यहां पे कि ये जो अल्फा है ना, ये चमगादड़ से फैलता है। किससे फैलता है? चमगादड़ से। ये चमगादड़, पक्षी और ऊंट से भी फैल सकता है। गामा ये सुअर से फैलेगा और साथ में पक्षी से, और ये डेल्टा है वो केवल सुअर से फैलेगा। ये आपको ध्यान रखना है। अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा किस किस से फैलते हैं। तो मैंने कहा पहला severe acute respiratory syndrome corona virus, SARS COVID one का नाम पता चला। 2002 में चीन में फैला था, 2004 में खत्म हो गया था। ज्यादा लोग प्रभावित नहीं हुए थे, सिम्टम्स सेम थे। कोई समस्या इसमें? मर्स, मर्स क्या था? Middle East respiratory syndrome corona virus. Middle East यानी कि मध्य एशिया में फैला था, सऊदी अरेबिया वगैरह में। और ध्यान रखना है ये रोग है वो ऊंटों के संपर्क से फैला था, लिखा हुआ भी होगा यहां पे, किससे फैला था? ऊंटों के संपर्क से। लगभग 24 देश है वो इससे संक्रमित हुए थे, ठीक है। कितने देश? 24। 1000 मामले आए थे, 400 के करीब मौत हुई थी। सिम्टम्स वो ही, सांस में तकलीफ, बुखार, गला अवरुद्ध, खांसी वगैरह वगैरह वगैरह। आ जाए अपने वाले पे, तो ये है नोवल कोरोना वायरस। नोवल का मतलब नया। नवंबर 2019 वुहान चीन में पहला मामला जो अभी तक चल ही रहा है। याद रखना है, पहला जो कोविड कोरोना था कौन सा? SARS कोविड वन 2002 में चीन में आया था, उसी की नई स्ट्रेन है ये, ये उसी की नई स्ट्रेन है। बीटा कोरोना वायरस है, ये तो हमने पढ़ चुके हैं क्लासिफिकेशन में। चमगादड़ से फैल सकता है, पक्षी से, चमगादड़ से फैलता है, बताया होगा आपको, पता होगा। और ध्यान रखना है इसमें क्या हुआ है, जूनोटिक स्पिलओवर बताया था ना, जंतु से मानव में आया है। पिछला भी यही था, ऊंट से आया, चमगादड़ से आया, जूनोटिक स्पिलओवर है, ये हमें पता है, सारी बातें बता दी आपको। अब SARS CoV-2 याद रखना है आपको, सीरव Acute respiratory syndrome corona virus, ये वायरस का नाम है। किसका नाम है? वायरस का। रोग का नाम क्या है? कोविड 19। क्यों? कोविड 19 का मतलब क्या है? कोविड या कोरोना डिजीज 2019। कोविड को का मतलब कोरोना, वी का मतलब वायरस, डी का मतलब डिजीज, 19 का मतलब 2019। रोग का नाम कोविड 19 और जो वायरस है उसका नाम आपको पता है SARS CoV-2। अब याद रखना है 2019 में जो कोरोना आया है उसका पूछ ले नाम तो SARS CoV-2। 2002 में आया था उसका SARS CoV-1, जो 2000 ये <clears throat> जून में आया था 2006 के लगभग, ये मिडल ईस्ट में, उसका नाम क्या था? मर्स। वो ऊंटों से फैला था, सऊदी अरेबिया ऊंट पालते हैं तो ऊंटों से में जूनोटिक सिप्लोवर हो गया। अब इसको क्या कहते हैं? नोवल कोरोना। नोवल कोरोना का मतलब बता दिया आपको। और यही वो वायरस है जिसने आपका पिछला एक साल तहस नहस कर दिया। समझ में आया क्या? Alpha, beta, gamma, delta, gamma और डेल्टा मैंने आपको बता दिया है, ये अभी तक सिर्फ जंतु से जंतु में फैला है, यानी कि जूनोटिक वायरस है, जूनोटिक सिप्लोवर नहीं है। जूनोटिक सिप्लोवर अल्फा और बीटा है, जिसमें से चार आपको बता दिए जो सामान्य है, तीन है SARS CoV-1, मर्स और SARS CoV-2 जो कि अब वाला है। समझ में आया आपको? बढ़े आगे, आगे बढ़ते हैं तो इसकी स्ट्रक्चर बढ़ते हैं मेरे दोस्तों। संरचना कैसे ये मानव को इफेक्ट डालेगी, कैसे हमारे कोशिकाओं में प्रवेश करेगी, कैसे हमारी इम्यूनिटी को कमजोर करेगी और कैसे इसके लक्षण प्रतीत होंगे। थोड़ा सा जल ग्रहण कर लेता हूं, फिर बढ़ते हैं आगे। अब थोड़ा सा सोचो आप कि मैंने आपको कोरोना वायरस बताया, उससे पहले वायरस बताया, वायरस से पहले इसकी पृष्ठभूमि बताई। ये अगर आपको नहीं पता और मैं सीधा आपको यहां पे लेके आता तो कुछ मजा आता क्या आपको? कोई मतलब नहीं था। बहुत सारी वीडियो पड़ी है मैंने देखी, 25-25 मिनट में स्ट्रेन का बता दिया। अब सामने जो देख रहे हैं वो डॉक्टर थोड़ी है, वो नादान बालक है जिनको वायरस के बारे में अभी तक बहुत जानकारी नहीं है। तो आपको उसको नई स्ट्रेन कैसे समझा दोगे? और इस SARS CoV-2 में आप ध्यान रखना मेरे दोस्तों, जो 2002 में आई थी ना चीन में, 775 लोग मरे थे, उसी की स्ट्रेन है। ये स्ट्रेन क्या होती है यहां पे डिस्क्राइब नहीं करूंगा, आगे बताऊं। बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो ये है आपका कोरोना वायरस, उसकी संरचना बहुत अच्छे समय समझ में आएगी। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आपको बताया था इसके अंदर न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन होगी। ये लो, ठीक है, इसके चारों ओर ये वाली जो लेयर है इसकी, वो लिपिड की बनी होती है और दोहरी झिल्ली होती है, डबल लेयर होती है। इस तरह से आवरण है, उसमें डबल लेयर होती है। जो ये स्पाइक्स बने होते हैं, आपको याद रखना स्पाइक्स है वो किसके बने होंगे? ग्ला, ग्लाइकोप्रोटीन के। किसके बने होंगे? ग्लाइकोप्रोटीन के। संरचना की बात चल रही है कोरोना की। इसके न्यूक्लिक एसिड, इसके अंदर जो अनुवांशिक पदार्थ है, जेनेटिक मटेरियल जिसको कहते हैं, वो आरएनए होगा, साथ में क्या होगी? प्रोटीन होगी। बाहर आवरण है वो द्विस्तरीय लिपिड लेयर से बना होगा, वसा से। स्पाइक्स जो होते हैं, ठीक है, ये वाले, ये किसके बने होंगे? ग्लाइकोप्रोटीन के। व्हाइट कलर की आपको इसमें दिख रही होगी मेम्ब्रेन प्रोटीन, ये सॉरी <clears throat> ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये नहीं, ये वाली, ये इनवेलप्ड प्रोटीन है। इनवेलप्ड का मतलब जो ढकी हुई नहीं, इसीलिए तो पॉजिटिव आरएनए और इनवेलप्ड था कोरोना, था या नहीं था? हाँ। और ये क्या है? मेम्ब्रेन प्रोटीन, प्लाज्मा पे जो प्रोटीन पाई जाती है वो है, ठीक है, रेड कलर की दिखाई दे रही है आपको। ये है आरएनए, जो कोरोना वायरस है उसकी संरचना देख लीजिए आप इसको। यही ज्यादातर चीजें हैं कि स्पाइक्स किसके बने होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन के, मटेरियल होता है अंदर जेनेटिक या आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड है, देख रहा होगा आपको थ्री डी डायग्राम अच्छे तरीके से समझना इसको। अब मेरे दोस्तों ये कोरोना शरीर में इंजेक्ट हो गया और आपको कैसे प्रभावित करेगा, इस पे चर्चा करते हैं। ये लो जी, जो आपको ये पिंक कलर का इसके अंदर दिखाई दे रहा है ना, ये ह्यूमन सेल है। सबसे पहले क्या होगा, कोरोना वायरस आपके शरीर में प्रवेश करेगा तो आपकी जो बॉडी में सेल होगी ना, उसके साथ जुड़ेगा। जैसे ही कोशिका के साथ जुड़ेगा ना, इस आरएनए से प्रोटीन अलग हो जाएगी और न्यूक्लिक एसिड है वो अलग, जो कोरोना है उससे प्रोटीन अलग हो जाएगी और आरएनए क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। कोशिका से जुड़ा, कोशिका से जुड़ा, मैकेनिज्म बता रहा हूं क्या होता है। कोशिका से जुड़ा, जुड़ते ही क्या हुआ, आरएनए अलग हो गया, प्रोटीन अलग हो गई। अब प्रोटीन है वो क्या आती है, पॉलीप्रोटीन का रूप ले लेगी, बहुत सारी प्रोटीन का निर्माण करेगी। और आरएनए है वो क्या करेगा, बहुत सारे आरएनए का निर्माण करेगा। अब जब बहुत सारे आरएनए और बहुत सारे प्रोटीन का निर्माण हो गया तो वापस जुड़ जाएंगे, और जुड़ने के बाद अब बहुत सारे कोरोना बन गए हैं तो वो पूरे बॉडी में अलग अलग भागों में जाएंगे, ब्रेन में जाएंगे, हार्ट में जाएंगे, किडनी में जाएंगे, जहां मर्जी आएंगे वहां जाएंगे, लेकिन सबसे ज्यादा जाएंगे फेफड़ों में।
समझ में आई बात कि सेल के अंदर इंजेक्ट हुआ, इंजेक्ट होते ही क्या हो गया, अलग हो गया। अलग क्यों हुआ? क्योंकि इसको अपनी संख्या बढ़ानी थी, और जब तक ये प्रोटीन के साथ जुड़ा है इसकी संख्या नहीं बढ़ेगी, क्योंकि अंदर आरएनए भी ज्यादा होना चाहिए और अंदर प्रोटीन भी ज्यादा होना चाहिए, तो दोनों क्या हुए, चलो अपने अलग हो जाते हैं। प्रोटीन कहती है मैं अपनी संख्या बढ़ाऊंगी, आरएनए कहेगा मैं भी अपनी संख्या बढ़ाता हूं, बढ़ गई, अब जुड़ जाओ, जुड़ गए, अब चले जाओ कहीं भी, और कहीं भी चले गए तो फिर देख लो ये ये प्रभाव होंगे, सिर दर्द, कफ जमना, फेफड़ों के अंदर तरल पदार्थ का जमना, मांसपेशियां हार्ट की कमजोर होना, किडनी की मांसपेशियां कमजोर होना, खांसी आना, बुखार आना, ये सारे लक्षण प्रतीत होते हैं। और आपने देखा होगा कोरोना वायरस सामान्य लक्षण वाले और गंभीर लक्षण वाले, गंभीर वाले में तो ये प्रतीत हो रहे थे, ठीक है, सामान्य वाले में ये चीज हो रही थी। ये चीज क्या है? ये कोरोना वायरस है और ये अपनी व्हाइट सेल्स है, डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी शरीर की प्रथम सुरक्षा पंक्ति कहते हैं ना। अब अगर संख्या ज्यादा है डब्ल्यूबीसी की बॉडी में तो क्या होगी, सारी की सारी डब्ल्यूबीसी कोरोना कर घेर कर मारेगी, और जब घेर कर मारेगी तो क्या हुआ, कोरोना कहेगा मेरे को मार रहे हो, अभी रुको, अपनी संख्या बढ़ा लेगा। संख्या बढ़ाते ही एक टाइम ऐसा आएगा कि डब्ल्यूबीसी है उनकी संख्या कम हो जाएगी और कोरोना वायरस की संख्या बढ़ जाएगी। तो डब्ल्यूबीसी अपने शरीर को कहेगी मैंने बहुत आपकी सहायता कर दी, अब मेरे बस की बात नहीं है। तो आपने देखा होगा कि जो सिम्टम्स है वो सात से चौदह दिन के बाद प्रतीत होते हैं, संक्रमण के बाद। क्यों? क्योंकि सात से चौदह दिन के बीच में अपनी डब्ल्यूबीसी जद्दोजहद कर रही थी, उसके साथ जद्दोजहद कर रही थी कि मैं चलो तेरे को रोक रही हूं, रोक रही हूं, रोक रही हूं। एक टाइम ऐसा है कि डब्ल्यूबीसी सरेंडर, अब अपने बस की बात नहीं है। फिर ये करेक्टर प्रतीत होंगे। और जिनकी इम्यूनिटी अच्छी है, कोरोना है वो वीक है, तो उसमें सिम्टम्स प्रतीत नहीं होते। कैसे बॉडी के अंदर इंजेक्ट हुआ, कैसे बॉडी को प्रभावित किया, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, जनरल नॉलेज के लिए। तो <clears throat> बॉडी को इफेक्ट कर दिया। अब बात आती है म्यूटेशन की, उत्परिवर्तन की, और कोविड SARS CoV-2 है उसकी नई स्ट्रेन क्या है, यहां से अच्छी बात अपनों को पता चलेगी। उत्परिवर्तन क्या होता है मेरे दोस्तों? उत्परिवर्तन यह होता है कि कोई भी प्रजीव है उसके आनुवांशिक पदार्थ में, जेनेटिक मटेरियल में अचानक आने वाला परिवर्तन जो वंशानुगत होता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाता है, कि किसी प्रजीव या किसी जीव की जाति के आनुवांशिक पदार्थ में होने वाला स्थायी तथा वंशानुगत, स्थायी परमानेंट होगा, ये हो गया, अब ये बदलेगा नहीं, ये तो रहेगा, नया हो रहेगा। और वंशानुगत कि पहली पीढ़ी से मैं था, उससे दूसरी पीढ़ी में गया, तीसरी में, ये चलता रहेगा।
ये परिवर्तन क्या कहलाता है? उत्परिवर्तन, म्यूटेशन। और ये म्यूटेशन है ना, ये ध्यान रखना है, जितना छोटा जीव उतना ज्यादा जल्दी, छोटा होता है वो खोटा होता है, पता होगा आपको। तो जितना छोटा जीव उतना अधिक म्यूटेशन। कोरोना वायरस, यानी कि मैं वायरस की बात करूं तो वायरस तो इतना ज्यादा म्यूटेट होता है, एक दिन में दो से चार बार कर सकता है म्यूटेशन। और मनुष्य में एक लंबे समय पूंछ थी, अब नहीं है, कितना टाइम लगा है। तो जितना बड़ा जीव म्यूटेशन में उतना ज्यादा समय, समझ में ये बात। अब जो म्यूटेशन है ना, वायरस की बात करूं मैं, वायरस की बात चल रही है तो वायरस में म्यूटेशन दो प्रकार का होता है, एंटीजेनिक ड्रिफ्ट और एंटीजेनिक शिफ्ट। क्या होता है ये बात आपको पता चली उत्परिवर्तन के बारे में, ठीक है, कि आनुवांशिक पदार्थ पदार्थ में स्थायी तथा वंशानुगत परिवर्तन, और जितना छोटा जीव उतना जल्दी म्यूटेट होगा। अब दो प्रकार का होता है, एंटीजेनिक ड्रिफ्ट और एंटीजेनिक शिफ्ट। डायग्राम से बहुत अच्छे समझ में आएगा। देखो ये अपना कोरोना वायरस है, ठीक है, इसके बाद जो आपको ये स्पाइक्स दिखाई दे रहे हैं ना, ये प्रोटीन के स्पाइक्स है। अगर इस आवरण में कोई परिवर्तन होता है, प्रोटीन की जो स्पाइक्स है उसमें कोई परिवर्तन होता है, तो ये कौन सा होगा? एंटीजेनिक ड्रिफ्ट। और इससे जो अपने को रिजल्ट मिलेगा उसको कहते हैं स्ट्रेन, न्यू स्ट्रेन। समझ में आया कि आवरण के भीतर, आवरण में कोई परिवर्तन होता है प्रोटीन में, आवरण किसका होता है? प्रोटीन का। यही बताया था, न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन, अंदर अनुवांशिक पदार्थ और बाहर प्रोटीन। तो प्रोटीन में अगर कोई परिवर्तन होता है तो वो कौन सा होगा? एंटीजेनिक ड्रिफ्ट। अब देखो कि जब दो वायरस ऐसे जुड़ जाएं जिनके प्रोटीन में भी चेंज हो रहा है और अंदर के मटेरियल में भी चेंज हो रहा है, कितने जुड़े? दो, तो एक नया वायरस बनेगा। ये कौन सा होगा? शिफ्ट। ड्रिफ्ट और शिफ्ट समझना कि केवल प्रोटीन के आवरण में अधिकांशतः परिवर्तन हो, अंदर भी हो सकता है लेकिन बहुत कम। प्रोटीन के आवरण में परिवर्तन हो तो क्या कहलाएगा? ड्रिफ्ट।
और जब नई स्ट्रेन मिलकर एक नया ही रूप बना ले, अंदर भी परिवर्तन बाहर भी परिवर्तन, तो कौन सा होगा? शिफ्ट। और ये अभी तक नहीं हुआ है, अभी तक जो हुआ है वो यही हुआ है। और अगर ये हो गया ना तो वायरस पूरा ही बदल जाएगा। अभी तो सिर्फ आवरण बदल रहा है, वायरस नहीं बदल रहा। वायरस तो अंदर तो वैसा का वैसा ही है, उसके अंदर आरएनए है। अगर पूरा बदल गया अंदर से भी तो उसको क्या कहेंगे? शिफ्ट। ये अभी तक कोरोना के मामले में ये नहीं हुआ है, म्यूटेट हुआ है लेकिन ये म्यूटेशन नहीं हुआ है, यही हुआ है। अगर ये हो गया ना तो फिर बाद में बताऊंगा <laughs> बाद में बताऊंगा, ठीक है। अभी थोड़ा सा पेशेंस रखें। शिफ्ट ड्रिफ्ट समझ में आया कि आवरण में परिवर्तन तो ड्रिफ्ट, अंदर और बाहर दोनों परिवर्तन और नया स्ट्रेन बन जाए तो उसको क्या कहते हैं? शिफ्ट। शिफ्ट ड्रिफ्ट की तुलना में ज्यादा खतरनाक है क्योंकि इसका मटेरियल भी बदल रहा है। ड्रिफ्ट में मटेरियल अनुवांशिक पदार्थ है, वो जेनेटिक मटेरियल है, वो नहीं बदलता। समझ में आया कि दो स्ट्रेनें आपस में जुड़कर एक नया ही रूप बना ले तो शिफ्ट, और जब केवल प्रोटीन के आवरण में परिवर्तन होता है तो ड्रिफ्ट। बढ़ते हैं आगे, कोरोना की नई स्ट्रेन। अब कोरोना में क्या हुआ है, अभी तक नवंबर 2019 से लेकर अभी तक दिसंबर 2020, पिछले 12 महीने में कोरोना वायरस है वो आपको पता होना चाहिए 14 बार म्यूटेट कर चुका है, 14 बार म्यूटेट हो चुका है ये। और जो भी म्यूटेशन हुए हैं वो सारे के सारे कौन से हुए हैं? ड्रिफ्ट हुए हैं, यानी कि केवल आवरण में परिवर्तन हुआ है और उसी से नई स्ट्रेन मिली है। अब वो जो चार बार म्यूटे, चौदह बार म्यूटेट हुआ है ना, उसके कुछ बताता हूं आपको। पहली फरवरी 2020 में हुआ था, दूसरा मई जून 2020 में हुआ था, और तीसरा सितंबर अक्टूबर 2020 में। इनको नाम दिया था D six one four G, ये कहां पे म्यूटेट हुआ था? यूरोप में। A two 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 V, ये कहां पे हुआ था? स्पेन में। और अक्टूबर में जो हुआ था बी वन वन सेवन दक्षिण पूर्व इंग्लैंड में। यानी कि म्यूटेशन तो हो रहा है कोरोना में, लेकिन कौन सा हो रहा है? ड्रिफ्ट हो रहा है, शिफ्ट नहीं हुआ अभी तक। और अभी जो स्ट्रेन आई है उसकी चर्चा करते हैं। याद रखना है अभी तक कितने प्रकार के म्यूटेशन हो चुके, चौदह प्रकार के स्ट्रेन मिल चुके हैं कोरोना जो अभी जो है SARS CoV-2, उसमें चौदह बार म्यूटेशन हो चुका है, लेकिन हुआ कौन सा है? ड्रिफ्ट ही हुआ है, शिफ्ट नहीं हुआ, एक भी बार नहीं हुआ। अब कुछ उदाहरण है, ये याद रहते हैं तो अच्छी बात है, वरना कोई पूछेगा नहीं इतना डीप। तो ये जरूर पूछ सकता है नई स्ट्रेन क्या होती है। नई स्ट्रेन जब उत्परिवर्तन से नया रूप बनेगा, और वो दो प्रकार का होता है, शिफ्ट और ड्रिफ्ट। ड्रिफ्ट कम खतरनाक, शिफ्ट ज्यादा खतरनाक। कैसे खतरनाक वो आपको बता दिए।
अब नई स्ट्रेन VUI, VUI का मतलब क्या होता है? The first variant under investigation, कि ऐसी वेरिएंट, ऐसी स्ट्रेन जो जिस पर पहली बार जांच चल रही है। जो चौदह हुए उनमें से किसी की भी अपने ने जान नहीं, जांच नहीं की वैज्ञानिकों ने, लेकिन इसकी इन्वेस्टिगेट चल रही है, इसलिए इसको क्या बोल दिया? फर्स्ट वेरिएंट जिस पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, और इसको हम यूके स्ट्रेन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? यूके स्ट्रेन, जिसमें क्या हुआ है? प्रोटीन की स्पाइक्स बनी है, ठीक है। और ये भी किस प्रकार का उत्परिवर्तन है? ड्रिफ्ट, शिफ्ट नहीं है। यूके स्ट्रेन आपको बता दिया क्या है कि VUI है, इसको क्या बोला है? VUI 2020 12 01, ठीक है। ये प्रोटीन के आधार पर आगे के जोंक दिए हुए हैं। UVI का मतलब क्या होता है? तो first variant under investigation, UK strain भी बोलते हैं। और कहा जा रहा है, आपने सुना भी होगा कि ये जो नई स्ट्रेन है वो 70% संक्रमण ज्यादा फैला रही है। इसका मतलब क्या हुआ ये सुनिएगा, संक्रमण फैला रही है 70% ज्यादा, प्रभावी नहीं है 70% ज्यादा, समझे इन दो, एक तो प्रभावित होना और एक संक्रमित होना। कि मैं अगर मेरे अंदर यूके स्ट्रेन आ गई तो मैं ज्यादा लोगों को प्रभावित करूंगा, लेकिन सिम्टम्स है वो मेरे वो ही रहेंगे जो पहले लोगों में आ रहे थे। अगर ये होता ना कि सिम्टम्स प्रभाविता 70% ज्यादा होती तो फिर ज्यादा लोग मरते, इन्फेक्शन ज्यादा फैला रहा है 70%, तो इसको खतरनाक नहीं मान सकते, क्योंकि ये म्यूटेशन कौन सा ड्रिफ्ट है ना कि शिफ्ट। अब खतरनाक क्यों नहीं मान सकते? क्योंकि इसमें क्या है, आवरण बदला है, अंदर मटेरियल बदल जाता तो फिर पूरा वायरस ही बदल गया, सिर्फ आवरण बदला है। तो वैक्सीन है वो किस प्रकार से इन्होंने डेवलपमेंट किया उसका, उस प्रोटीन के आवरण के आधार पर ही डेवलपमेंट किया है। वो जब मैं अभी मैकेनिज्म समझाऊंगा वैक्सीन की तो उसमें समझ में आएगा। यूके स्ट्रेन आपको याद रखना है, यूवीआई कहते हैं इसको। और 70% संक्रमण ज्यादा फैला रही है ना कि प्रभावी ज्यादा है। समझ में आई बात? बढ़े आगे। अब आती है बात वैक्सीन की, यही जो चीज अपनी अंतिम थी, ठीक है। अभी तक जो करवाया, मेरी उम्मीद यही है कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आया और आपको हर बात नहीं मिली होगी, मेरी उम्मीद ये है। और 15-25 मिनट का वीडियो बना देता कोई फायदा नहीं था, बनाए तो पूरा सार गर्भित बनाए। वैक्सीन लैटिन भाषा का शब्द है वेका, उससे प्राप्त हुआ है, लैटिन भाषा का ये। और वैका का मतलब क्या होता है? काउपॉक्स से, यानी कि गाय से मिलने वाला। अब देख लो, गाय से मिलने वाला। और अगर आपको याद हो, एडवर्ड जेनर साहब काउपैक्स पॉक्स जिनमें था, उनको स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ था। काउपॉक्स तरल लिया और चेचक वाले जो स्वस्थ व्यक्ति था उसके अंदर डाला और उस स्वस्थ व्यक्ति में स्मॉल पॉक्स वाला डाला तो उसमें लक्षण प्रतीत नहीं हुए। यानी कि पहली वैक्सीन, पहला टीका काउपॉक्स से प्राप्त तरल को डालने से स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ था, तो वहां से नाम आया है वैक्सीन। अभी हाल ही में एक किसी नेता ने स्टेटमेंट दिया था कि जो कोरोना की वैक्सीन भारत में बनी है वो मत लगाइएगा क्योंकि उसमें गाय से मिला हुआ कोई प्रोडक्ट है। अब उस आदमी ने क्या पता, शायद ये पढ़ा होगा गाय से मिलने वाला, लेकिन इसकी पृष्ठभूमि शायद उसको नहीं पता थी, तभी तो इस तरह का बचकाना स्टेटमेंट दे दिया। समझ में आई बात? गाय से मिला है, लेकिन इस वैक्सीन का मतलब ही ये है काउपॉक्स से, गाय से मिलने वाला। समझ में आई ना बात? समझे? अब वैक्सीन की बात करते हैं तो वैक्सीन है वो मेरे दोस्तों चार प्रकार की होती है और वो चार प्रकार उनके मैकेनिज्म के आधार पर है। बताता हूं आपको। पहली लाइव वैक्सीन या लाइव एंटेन्यूटेड वैक्सीन, दूसरी इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, तीसरी सब यूनिट वैक्सीन और चौथी टॉक्सिड वैक्सीन। क्या होती है समझना, बिल्कुल सिंपल सा। लाइव वैक्सीन या लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन क्या होती है? लाइव वैक्सीन, इसमें क्या होता है कि जो रोगजनक होता है उसका कोई कमजोर रूप लिया जाता है, उसका क्या लेंगे, कोई कमजोर रूप लेंगे और रोगी में डाल देंगे। तो कमजोर रूप है तो शरीर वो एंटीबॉडीज बनाएगा और उसको नष्ट करने लगेगा। समझ में ही बात? ये किसके लिए होता है? पोलियो के लिए, मिसेल्स के लिए, रोटोवायरस के लिए और येलो फीवर के लिए। क्या होता है, मैंने इसमें बताया कि इसमें जो रोगी होता है उसमें जो वीक फॉर्म होती है, जो कमजोर भाग होता है या कमजोर रूप होता है किसी वायरस का, उसको डाला जाता है, ठीक है, और ये लंबे समय तक प्रतिरक्षी का कार्य करेगा। इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, कि वैक्सीन को प्रवेश करवा रहे हैं लेकिन निष्क्रिय रूप में क्या दे रहे हैं, एंटीजन। जैसे आपके शिशु अवस्था में इंजेक्शन लगे थे ना, वो यही थी, इनएक्टिवेटेड एंटीजन्स या इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, कि निष्क्रिय अवस्था में मेरे रूप शरीर में क्या दे रहे हैं, एंटीजन ही दे रहे हैं, रोग का कारक ही दे रहे हैं। और जब मेरे शरीर में कोई रोग आएगा, जैसे मान लीजिए मेरे को पोलियो वैक्सीन लगाई गई थी, तो पोलियो वैक्सीन में क्या था, पोलियो वायरस ही था। अब मेरे शरीर में भविष्य में कभी पोलियो वायरस अटैक करेगा ना, तो जो मेरे शरीर में दी हुई है निष्क्रिय इनएक्टिव, वो सक्रिय होकर एंटीबॉडीज बनाएगी और जो आया है उसको ठोक देगी, निकल। समझ में आई बात? ये कौन सी होती है, इनएक्टिव। सब यूनिट इंपॉर्टेंट, सब यूनिटेड या सब यूनिट वैक्सीन क्या होती है कि जो रोगजनक है उसका कोई टुकड़ा काट कर शरीर में प्रवेश करवाया जाए तो ये क्या करता है, बहुत ज्यादा इम्यूनिटी बूस्ट करता है शरीर के। अगर रोग नहीं है तो भविष्य में कोई रोग हुआ तो खत्म कर देगा, अगर रोग हो गया है तो उसको भी खत्म कर देगा। इसमें क्या होता है, वायरस का कोई छोटा सा भाग है उसको इंजेक्ट कराया जाता है, किस किस के लिए। और ये याद रखना, कोरोना वायरस के शरीर में, कोरोना वायरस की सीरम जो वैक्सीन है सॉरी, उसमें क्या हुआ है, सब यूनिट वैक्सीन है। कोरोना वायरस की वैक्सीन है वो कौन सी है, सब यूनिट। टॉक्सिड वैक्सीन कौन सी होती है, जिसमें विष, जैसे टेटनस में विष ही दिया जाता है, वो कौन सी वैक्सीन होती है, टॉक्सिड वैक्सीन। समझ में आई वैक्सीन चारों क्या होती है, live vaccine, inactivated vaccine, sub unit vaccine और टॉक्सिड वैक्सीन। आपसे पूछ ले कोरोना वैक्सीन है वो किस प्रकार की वैक्सीन है, तो याद रखना है सब यूनिट वैक्सीन कैसे है, क्योंकि इसमें वायरस का एक छोटा टुकड़ा काटकर आरएनए जीनोम को काटकर शरीर में प्रवेश करवाया है, और ये आरएनए जीनोम जैसे ही प्रवेश करवाएगा शरीर इसको रोगजनक शरीर समझकर एंटीबॉडीज का निर्माण करेगा और इसको क्या कर देगा, नष्ट कर देगा। समझ में आई बात? नष्ट हो गए। कैसे करेगा मैं बताता हूं कि टुकड़ा दिया, जैसे ये प्रवेश करेगा शरीर इसको समझेगा एंटीजन है, ये एंटीजन है, तो शरीर क्या करेगा, प्रतिरक्षियों का निर्माण करेगी, डब्ल्यूबीसी लिम्फोसाइट वगैरह, और वो क्या करेगी, उसको नष्ट कर देगी। ठीक है, अब ये तब तक कारगर है, तब तक कारगर है जब तक ड्रिफ्ट है। अगर शिफ्ट हो गया तो अंदर का मटेरियल बदल गया, मटेरियल बदल गया तो पूरा वायरस बदल गया, पूरा वायरस बदल गया तो वो जो टुकड़ा डाल रहे हैं वो तो उस वायरस का नहीं है।
समझ में आया? यानी कि अब जो नई स्ट्रेन है उस पर अपनी जितनी भी वैक्सीन है, चाहे वो भारत बायोटेक की कोवैक्सीन हो, चाहे कोविशील्ड हो, चाहे फाइजर की हो, चाहे मॉडर्ना की हो, कोई भी वैक्सीन है सब की सब काम करेगी। क्योंकि अभी तक जो म्यूटेट हो रहा है वायरस उसमें सिर्फ और सिर्फ ड्रिफ्ट हो रहा है, शिफ्ट नहीं हो रहा। जिस दिन शिफ्ट हो गया ये वैक्सीन है वो कचरा है, पानी है, कुछ काम की नहीं रहेगी। क्योंकि फिर तो अंदर का मटेरियल बदल गया। वैक्सीन के अंदर क्या है? वायरस का ही रूप है, वायरस का ही टुकड़ा है। अब वो जब अंदर का मटेरियल बदल गया वायरस का, तो वो तो है ही नहीं जो डाल रहे हैं, तो कैसे खत्म होगा वायरस? समझ में आई बात? अब बात करते हैं वैक्सीन की। वैक्सीन आपको बता दिया, वैका लैटिन भाषा का शब्द कितने प्रकार की होती है ये भी बता दिया, इसको डीप नहीं पढ़ सकते, समय की सीमा है, ठीक है। कैसे <clears throat> कौन कौन से रोग है वो भी बता दिया। अब बात करते हैं वैक्सीन की। तो विदेश में जो निर्मित है आपको याद रखनी है, एक तो कोविशील्ड एस्ट्राजेनेका की बनी है, फाइजर की बनी है और मॉडर्ना की बनी है, ये विदेशी है। और भारत की आत्मनिर्भर भारत के तहत भारत बायोटेक कंपनी की कौन सी है? कोवैक्सीन। और एक बात अगर आप जान लोगे ना तो आप खुद को गौरवान्वित महसूस करोगे मेरे दोस्तों। भारत उन पांच देशों में से एक है जिसने खुद की वैक्सीन बनाई है, यानी कि ये पांच देश पूरे विश्व को डोज देंगे वैक्सीन की। और भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसने अपनी वैक्सीन में आरएनए का जीनोम डाला है, आरएनए का टुकड़ा डाला है, और किसी में भी आरएनए का टुकड़ा नहीं है। लेकिन भारत की जो कोवैक्सीन है ना, उसमें आरएनए का टुकड़ा है जो जीनोमिक स्ट्रक्चर बनाकर रोगजनक को नष्ट करेगा। ये अपने लिए बहुत प्राउड की बात है। कुछ व्यक्ति जैसे ही भारत ने इमरजेंसी अप्रूवल दो को ही दिया है, एक कोविशील्ड को दिया है और एक कोवैक्सीन को दिया है। कोवैक्सीन भारत भी है, भारत की ही है, आत्मनिर्भर भारत मोदी जी का संकल्प था, उसी के तहत ये बनाई गई है। कोविशील्ड ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वाली है, ठीक है, इसको भी इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया, इसको भी दे दिया। अब जब ये बनी ना, तब कईयों के पेट में दर्द हुआ कि ये उस दल की वैक्सीन है, मैं तो नहीं लगाऊंगा। एक बुद्धिजीवी कह रहा था तीन चार दिन पहले, युवा मुख्यमंत्री था किसी स्टेट का, वो स्टेट जो भारत का बहुत बड़ा स्टेट है, और वहां का एक युवा मुख्यमंत्री रहा हुआ है, वो कह रहा था कि ये वैक्सीन मैं तो नहीं लगाऊंगा क्योंकि ये किसी पार्टी की वैक्सीन है। अरे मूर्खो, जब ये वैक्सीन पार्टी के कार्यालय में थोड़ी बनी है, कार्यालय में बनी है क्या? वैज्ञानिकों ने बनाई है, आप वैज्ञानिकों को डिमोलाइज कर रहे हो। इतना बड़ा काम किया है, कुछ कह रहे थे सुअर के मांस है, किसी कोई कह रहा था गाय का मांस है, कुछ नहीं है। भारत के वैज्ञानिकों ने बहुत अच्छा काम किया है ये कि भारत में वैक्सीन बनाई और ऐसी वैक्सीन जैसे किसी ने भी नहीं बनाई। तीसरे चरण में ट्रायल चल रहा है, इमरजेंसी अप्रूवल मिल गया है लोगों में, तेरह से तारीख, तेरह तारीख से शायद टीकाकरण शुरू हो रहा है। तब तक आप अपना पूरा पूरा ध्यान रखिएगा विद्यार्थियों। तो ये थी आज वैक्सीन की कहानी, वायरस इतिहास, कैसे रोग फैल रहे थे, फिर वायरस का इतिहास, जैविक जो वैक्सीन थी उसको बना दिया था हमने, प्रथम वायरस खोज दिया था, वायरस की विशेषता, संरचना, संगठन, परिभाषा, उत्पत्ति बता दी थी, कोरोना वायरस कैसे आया सारा बता दिया था। उसके बाद में आपको कोरोना वायरस का क्लासिफिकेशन बता दिया, अल्फा बीटा गामा डेल्टा, इसमें सात रूप थे, चार मानव में नहीं आए, मानव में आए हैं लेकिन बहुत कम प्रभाव डाल रहे हैं मेरे दोस्तों। और जो तीन SARS CoV one, मर्स और SARS CoV-2, इनको आपको डिटेल से बता दिया। फिर कोरोना वायरस कैसे इफेक्ट डाल रहा है, कैसे म्यूटेट कर रहा है, ध्यान रखना वैक्सीन जब तक ड्रिफ्ट है तब तक कारगर है, भगवान करे शिफ्ट नहीं हो वरना फिर जीरो से शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आज की जो भी क्लास है, आप डिस्क्रिप्शन में अगर सिर्फ वैक्सीन को पढ़ना चाहते हो तो वैक्सीन है, केवल नई स्ट्रेन को पढ़ना चाहते हो तो उसका टाइम टाइमिंग होगा। पूरा देखोगे तो आपको छोटे से छोटे और बड़े से बड़े एग्जाम में कोरोना से सभी संबंधित कोई क्वेश्चन आ जाए ना, आप गलत नहीं करोगे अगर इसको ढंग से समझोगे। और आप ईमानदारी से अगर दिल पर हाथ रखकर इस वीडियो को देखोगे और अंत में प्रसन्न ना हो ना, तो हम इससे भी ज्यादा डीप चले जाएंगे। और आपके यूट्यूब के जो अपने चैनल में मैं महीने में दो ऐसे मुद्दे डालूंगा ही डालूंगा, जिससे विद्यार्थियों को भी लगे कि कुछ अच्छा पढ़ रहे हैं, कुछ नई चीज मिल रही है। समझ में आई बात? बाकी इससे भी डीप जा सकते हैं, आप कमेंट में छोड़ सकते हो, बर्ड फ्लू आया है अभी कौवों में और बक्सी मारे हैं, तो उस पर भी वीडियो बना लेंगे। लेकिन इस वीडियो को मेरे दोस्तों ज्यादा से ज्यादा देखना, समझना, समझ में आई बात? तो मेरी तरफ से आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।